नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। आपकी आगामी uppcs prelims की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम ghatna chakra eye drishti current affairs magazine का रिवीजन कर रहे हैं। हाल ही में हमने राष्ट्रीय स्तर के जितने भी current affairs हैं उनको कंप्लीट किया है और उस पर आप सभी लोगों का जो रिस्पॉन्स है, आप सभी लोगों के जो कमेंट्स हैं वो काफ़ी सकारात्मक रहे हैं, जो निश्चित तौर पर मेरे लिए काफ़ी मैटर करता है और मुझे आप सभी लोगों के लिए और बेहतर से बेहतर काम करने के लिए प्रेरित देता है। तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अभी वर्तमान में हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर के current affairs को कवर कर रहे हैं और आज की इस वीडियो के साथ ही आपका इंटरनेशनल current affairs वाला जो पोर्शन है वो यहाँ से समाप्त हो जाएगा। अगली दो वीडियो में आर्थिकी वाला पूरा का पूरा current affairs मैं आपको यहाँ से कवर करा दूंगा, ठीक है। वैसे तो current affairs की काफ़ी सारी कैटेगरीज हैं, ये मैगजीन आप सभी के पास होगी, लेकिन मैं एक अगर बात कहूँ कि मोटे तौर पर अगर देखा जाए, क्योंकि current affairs के 30-35 क्वेश्चंस uppcs prelims में पूछे जाएंगे, उसमें से मैक्सिमम पोर्शन कहाँ से आएगा, तो ये तीन कैटेगरी आपकी मैगजीन में दे रखी है, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और आर्थिकी, ठीक है। पूछे तो क्वेश्चन सभी जगह से जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन जो है राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और आर्थिकी वाले पोर्शन से पूछे जाते हैं। इस पर थोड़ा सा आपको ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। और आपको करना यही है, मैगजीन आपके पास होगी, 30-35 क्वेश्चंस वाला पोर्शन हम कवर कर रहे हैं, तो इसको हमें बार बार रिवाइज करना पड़ेगा। रिवीजन ही मैं आपको करा रहा हूं क्योंकि मैं ये मान करके चल रहा हूं कि आपने मैगजीन पढ़ रखी है। आपको काम बस इतना करना है, मैगजीन को अपने सामने रखना है, ये वीडियो खोल करके रख लेना है। नज़र आपकी कहाँ पे होनी चाहिए, आपकी मैगजीन पे होनी चाहिए और आपका दिमाग जो है वो मेरी आवाज़ की तरफ होना चाहिए। इतना अगर आप कर लेते हैं तो निश्चित तौर पर आप पेपर देंगे तो आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ से सही हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वह है भारत संयुक्त राष्ट्र क्षमता निर्माण पहल। तो चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। 23 सितंबर 2023 को भारत और संयुक्त राष्ट्र द्वारा वैश्विक दक्षिण देशों के लिए एक संयुक्त क्षमता निर्माण पहल स्टार्ट की गई है। तो सबसे पहला पॉइंट याद रखने का ये हो जाता है कि जो संयुक्त क्षमता निर्माण पहल है ये किन देशों के लिए स्टार्ट की गई है, ये ग्लोबल साउथ के देशों के लिए स्टार्ट की गई है। अब यहाँ से आपको थोड़ा सा ये पता होना चाहिए कि ग्लोबल साउथ के कंट्रीज़ क्या हैं, ये टर्म जो यूज हो रहा है इसमें वैश्विक दक्षिण, इसका मतलब क्या है। तो देखिए, जो वैश्विक दक्षिण शब्द है इसकी शुरुआत उन देशों को संदर्भित करने के लिए हुई जो पुराने समय में औद्योगिकरण के युग से बाहर हो गए थे। अगर इसको संक्षेप में समझें तो इस तरीके से कह सकते हैं कि Africa, Latin America, Caribbean, Asia और ओशनिया, इन क्षेत्रों के ऐसे देश जो या तो कम विकसित हैं या अविकसित हैं या विकासशील हैं, इन देशों को वैश्विक दक्षिण के देश कहा जाता है। यानी वैश्विक दक्षिण जो समूह आप इसको मान सकते हैं, तो ये ऐसे देशों का समूह है जो किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं, Africa, Latin America, Caribbean, Asia और ओशनिया। और इन क्षेत्रों के ऐसे देश हैं जो कम विकसित हैं या फिर अविकसित हैं या फिर विकासशील हैं।
जब वैश्विक दक्षिण शब्द की बात हो रही है तो वैश्विक उत्तर की भी बात होनी चाहिए। तो दोनों अपोजिट हैं एक दूसरे के, इस तरीके से मान लीजिए वैश्विक दक्षिण में अल्पविकसित, विकासशील या फिर अविकसित देश आते हैं और जो आपका वैश्विक उत्तर टर्म है ये विशेष रूप से उत्तरी अमेरिका और यूरोप के ऐसे देशों को संदर्भित करता है जो कि अत्यधिक समृद्ध हैं, ठीक है, अत्यधिक कैसे हैं, संपन्न राष्ट्र हैं, तो वो वैश्विक उत्तर की कैटेगरी में आते हैं। तो यहाँ से आपको पता चल गया कि वैश्विक दक्षिण क्या है, वैश्विक उत्तर क्या है। तो इन्हीं वैश्विक दक्षिण के देशों के लिए ये जो इनिशिएटिव है, जॉइंट कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव, इसको स्टार्ट किया गया है। अब प्रश्न उठता है कि ये जो जॉइंट कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव है ये कहाँ पे स्टार्ट किया गया और किस कार्यक्रम के दौरान स्टार्ट किया गया। जो याद करने की चीज़ें हैं वही मैं आपको बताऊंगा, फालतू चीज़ें नहीं बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे फैक्ट हैं इसमें, सारे आप याद कर, कर भी नहीं पाएंगे। कहाँ से प्रश्न बन सकता है इसका मैं पूरा प्रयास करूंगा, दावा फिर भी नहीं कर रहा हूँ कि मैं मतलब इतना कोई भगवान नहीं हूँ कि मैं आपको बता दूं कि यहाँ से ही प्रश्न आएगा, यही आएगा, यही रट लीजिए, इस तरीके से चीज़ें मुझसे नहीं होती हैं। लेकिन मैं एक संभावना व्यक्त कर सकता हूँ, रिवीजन कर रहे हैं हम लोग, तो एक तरीके से ऐसा होना चाहिए कि मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें कम कर सकूं, जितना आपको पढ़ना उसमें से अगर चीज़ों को मैं थोड़ा सा शॉर्ट लिस्ट कर पाऊँ, थोड़ा सा भी कम, कम कर पाऊँ और आपके बर्डन को थोड़ा सा कम कर पाऊँ, चीज़ों को आपके लिए आसान बना सकूँ, ये मेरा हमेशा प्रयास जो है वो रहता है, ठीक है। तो ये जो जॉइंट कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव है इसको न्यूयॉर्क में एक कार्यक्रम हुआ था, India UN for the global south delivering for development, ये कार्यक्रम का नाम है। इसी कार्यक्रम के दौरान इस भारत संयुक्त राष्ट्र क्षमता निर्माण पहल की घोषणा की गई, ठीक है। और इस कार्यक्रम में भाग किस किस ने लिया? भारत की तरफ से भारत के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर और अठहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस। वैसे बहुत सारे लोगों ने इसमें भाग लिया है, लेकिन सारे लोगों के नाम याद रखने से कोई मतलब नहीं है, तो नाम भी ये याद रख लेंगे, डॉक्टर एस जयशंकर और अठहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा, इसके अध्यक्ष भी मतलब सेपरेटली भी पूछे जा सकते हैं कि अठहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष कौन है, डेनिस फ्रांसिस। इन्होंने भी जो है इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया था। इस कार्यक्रम का नाम क्या है? India UN for the global south delivering for development, ठीक है। तो यहाँ से ये वाला टॉपिक आपका क्लियर हो जाता है। अठहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा के बारे में बात हो रही है तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। पहले आपको ये पता होना चाहिए संयुक्त राष्ट्र महासभा का जो सत्र है वो हर वर्ष सितंबर महीने में ही आयोजित होता है। तो प्रत्येक वर्ष सितंबर महीने में संयुक्त राष्ट्र के सभी पूर्ण सदस्यों की भागीदारी वाले वार्षिक महासभा सत्र और सामान्य बहस का आयोजन न्यूयॉर्क की जनरल असेंबली हॉल में किया गया। तो देखिए प्रश्न किस तरीके से बनता है, यहाँ भी एक टर्म दे रखा है और उस टर्म के बारे में जानकारी आपको होनी ही चाहिए। मतलब वैसे तो मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे बता दी हैं, लेकिन जिन चीज़ों के बारे में नहीं बता पाया हूँ उनको मैं वैसे बता दूंगा आपको, उस पर थोड़ा सा काम अपनी तरफ से कर लीजिएगा। वो क्या है कि यहाँ पे बात कर रहा है संयुक्त राष्ट्र के सभी पूर्ण सदस्यों की, ठीक है। तो आपको इसके पूर्ण सदस्यों के बारे में थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, संयुक्त राष्ट्र के पूर्ण सदस्य कौन कौन से हैं। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है, तो इसके कितने अंग हैं? छह प्रमुख अंग हैं। छह प्रमुख अंगों में कौन कौन से प्रमुख अंग आते हैं और उनके हेडक्वार्टर्स थोड़ा सा देख लीजिएगा, उनके मुख्यालय कहाँ कहाँ हैं और कब कब उनकी स्थापना हुई, ये सारी चीज़ें यहाँ से आपको देख लेनी है, ठीक है। तो अठहत्तरवें सेशन की बात कर रहे हैं हम। अठहत्तरवें सेशन में बहुत सारी चीज़ें हैं, याद करना क्या, याद क्या करना है आपको, मैं वो मैं यहाँ से आपको बता दूंगा, ठीक है।
तो सबसे पहले बात आती है कि अठहत्तरवां जो सत्र है संयुक्त राष्ट्र महासभा का, ये स्टार्ट कब हुआ? ये पाँच सितंबर 2023 को, ठीक है, पाँच सितंबर 2023 को जो है इसका अठहत्तरवां सेशन स्टार्ट हुआ और 18-19 सितंबर 2023 को एसडीजी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। ये याद नहीं करना है, मतलब याद करने का इतना ज़्यादा इसको लोड मत लेना, लेकिन यहाँ से देखो ये आपको एक संकेत दे रखा है कि आपको एसडीजी गोल्स के बारे में पता होना चाहिए। सतत विकास लक्ष्य हमारे कितने हैं, सत्रह हैं, और वो सतत विकास लक्ष्य जितने भी हैं उनको मैं आपको बता भी चुका हूँ, याद भी करा चुका हूँ, ठीक है। यानी जिस तरीके से मैंने आपको बताए थे सेवनटीन जो एसडीजी गोल्स हैं, अगर आपने वीडियो देखा होगा तो आपको शायद उसमें से काफ़ी सारे याद भी हो गए होंगे किस तरीके से मैंने रिलेट करते हुए आपको सारी चीज़ें याद कराई थी। तो 18-19 सितंबर 2023 को एसडीजी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। 20 सितंबर 2023 को क्लाइमेट एम्बिशन समिट का आयोजन किया गया, ठीक है। और अठहत्तरवें सेशन की हम बात कर रहे हैं तो उसका जो थीम है वो भी आपको पता होना चाहिए। अठहत्तरवें सेशन का थीम क्या था? थीम था विश्वास का पुनर्निर्माण और वैश्विक एकजुटता को फिर से जागृत करना, सभी के लिए शांति, समृद्धि, प्रगति और स्थिरता की दिशा में 2030 एजेंडा और इसके सतत विकास लक्ष्यों पर तेजी लाना। क्योंकि आज जो भी देशों ने सतत विकास लक्ष्यों की प्रतिपूर्ति के लिए हस्ताक्षर किए थे या जो भी लोग प्रतिबद्ध हैं वो उन पर लगातार काम कर रहे हैं, जो अपना लक्ष्य है, जो उनको प्राप्त करना है, जो भी डेडलाइन निर्धारित की गई है उसमें, ठीक है, तो उसके लिए सभी देश काम कर रहे हैं। तो ये अभी का यानी कि आने वाले दो चार साल पाँच साल तक एक, एक मतलब एक प्रमुख मुद्दा रहेगा एसडीजी गोल्स वाला, सतत विकास लक्ष्यों वाला। तो यहाँ से प्रश्न पूछे जाते रहेंगे। आपने पिछले एग्जाम्स में भी देखा है, लास्ट टू ईयर्स में जो pcs prelims हुआ है उसमें एसडीजी गोल से क्वेश्चन बना ही बना है, ठीक है। तो एसडीजी गोल्स को आपको देखना ही देखना है एक बार। संयुक्त राष्ट्र महासभा का अठहत्तरवां सत्र चल रहा है। अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन निर्वाचित हुए थे ये आपको याद रखना है विशेष रूप से, तो डेनिस फ्रांसिस, ठीक है। डेनिस फ्रांसिस जो हैं ये अठहत्तरवें सेशन के अध्यक्ष थे और इनका संबंध किस देश से है? त्रिनिदाद और टोबैगो से इनका संबंध है। इससे पहला जो सत्र हुआ था सतहत्तरवां, ठीक है, सतहत्तरवां जो सत्र हुआ था इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? इसकी अध्यक्षता करी थी कसाबा कोरोसी ने। कसाबा कोरोसी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र की अध्यक्षता की थी। ये हंगरी से संबंध रखते हैं, ठीक है, ये हंगरी के थे। और भारतीय जो प्रतिनिधिमंडल था अठहत्तरवें सत्र में, ठीक है, इंडियन भारत की तरफ से, इंडिया की तरफ से किसने जो है भारत को रिप्रेजेंट किया वहां पे, तो वो थे भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर, जो कि 22 से 30 सितंबर के जो समय है, 22 से 30 सितंबर की जो अवधि है उसमें अमेरिका की यात्रा पर रहे थे, ठीक है। तो भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व जो है वो भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा किया गया। अब इसके बाद में अगली न्यूज़ आती है, भारत के जो दो नए स्थल हैं वो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल कर लिए गए हैं। वो स्थल कौन-कौन से हैं उनके बारे में बात करेंगे।
यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की 45वीं वार्षिक आम बैठक का आयोजन हुआ 10 से 25 सितंबर 2023 को। और कहाँ पे हुआ ये स्थान आपको याद रखना है। 45वीं वार्षिक आम बैठक जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की, इसकी जो बैठक है उसका आयोजन हुआ रियाद सऊदी अरब में, ठीक है। और इस बैठक के दौरान जो समिति थी, ठीक है, विश्व धरोहर समिति जो थी, उसने पूरी दुनिया के 42 नए स्थलों को, 42 नए स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है, ठीक है। तो टोटल नंबर याद रखना है कि जो 45वीं वार्षिक आम बैठक हुई है, इसमें समिति के द्वारा कितने नए स्थानों को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है, तो 42 हैं उनका नंबर। 42 में से कल्चरल यानी सांस्कृतिक कैटेगरी में कितने स्थल आते हैं, 33 आते हैं, और नेचुरल कैटेगरी में यानी प्राकृतिक स्थल कितने हैं, 9 हैं। तो 33 सांस्कृतिक स्थल हैं, संस्कृति से कल्चर से संबंधित हैं, 9 स्थल ऐसे हैं जो प्रकृति से संबंधित हैं, प्राकृतिक स्थल हैं। इन नए स्थलों को शामिल किए जाने के बाद में अब विश्व के एक सौ अड़सठ देशों में जो टोटल विश्व धरोहर स्थल हैं उनकी संख्या बढ़कर के कितनी हो गई है, 1199 हो गई है। 1199 इन 42 को मिलाकर के हुई है, जो मतलब 42 नए स्थल शामिल किए गए, इनको मिलाकर के अब पूरे विश्व में यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की संख्या कितनी हो गई है, 1199 हो गई है। अब 1199 में से कितने सांस्कृतिक हैं, कितने प्राकृतिक हैं, कितने मिश्रित हैं, पढ़ लीजिए, रटना नहीं है, याद नहीं करना है, ठीक है। तो 1199 में से 933 सांस्कृतिक स्थल हैं, 227 प्राकृतिक स्थल हैं और उनतालीस मिश्रित स्थल हैं, मतलब उनका सांस्कृतिक रूप से भी महत्व है, प्राकृतिक रूप से भी महत्व है, ठीक है। तो याद क्या रखना है कि सब 45वीं वार्षिक आम बैठक कहाँ पे हुई, रियाद में हुई। कितने नए स्थलों को सूची में शामिल किया गया है, बयालीस। बयालीस में से कितने सांस्कृतिक हैं, कितने प्राकृतिक हैं, वो याद कर लीजिएगा। और भारत के कितने स्थल हैं उसमें से और उनके नाम, तो डीप में जाना है तो भारत के स्थलों के बारे में डीप में जाना है। तो ये क्योंकि टाइटल में ही बता दिया गया है आपको कि भारत के दो स्थलों को इस सूची में शामिल किया गया है, तो वो दो स्थल कौन-कौन से हैं उनको थोड़ा सा यहाँ से हम देखते हैं। तो ये दो स्थल हैं, पहला है आपका शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में और दूसरा है आपका होयसल के जो पवित्र मंदिर है, ठीक है, तीन मंदिर हैं होयसल समूह में जो आते हैं, उनको जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल किया गया। तो शांति निकेतन जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल होने वाला कौन सा स्थल बना है, ये इकतालीसवां है, ये बयालीसवां है। शांति निकेतन इकतालीसवां है, होयसल के जो मंदिर समूह है वो बयालीसवें स्थल के रूप में इसमें शामिल किए गए हैं, ठीक है। तो भारत के कुल बयालीस विश्व धरोहर स्थलों में से चौंतीस स्थल जो हैं वो सांस्कृतिक हैं, सात स्थल जो हैं वो प्राकृतिक हैं, एक स्थल जो है वो मिश्रित स्थल की श्रेणी में है। यहां से आपको याद रखना है कि पूरे विश्व में अलग अलग देशों के प्राकृतिक स्थल या सांस्कृतिक स्थल या मिश्रित स्थल यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल हैं। तो कुल विश्व धरोहर स्थलों की संख्या के मामले में भारत का पूरे विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का जो स्थान है वो छठा स्थान है। विश्व धरोहर स्थलों की सूची में भारत जो है पूरे विश्व में छठवें स्थान पर है। सबसे ज्यादा विश्व धरोहर स्थल किस देश के हैं या सबसे ज्यादा विश्व धरोहर स्थलों वाला देश कौन सा है? तो वो इटली है। इटली के सबसे ज्यादा उनसठ, उनसठ विश्व धरोहर स्थल जो है वो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल है। अब यहाँ पर बात हुई है देखिए शांति निकेतन की। अब शांति निकेतन की स्थापना किसने करी थी सर? रविंद्रनाथ टैगोर। और होयसल के पवित्र मंदिर समूह के बारे में बात हो रही है तो होयसल राजवंश के बारे में भी आपको जानकारी थोड़ी सी होनी चाहिए। इसके अलावा शांति निकेतन के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में थोड़ा सा आपको जो बेसिक चीजें हैं वो पता होनी चाहिए, ठीक है। तो वो मैंने यहाँ पर पहले से ही ऐड कर रखी हैं, उनको बाद में बताएंगे, पहले ये टॉपिक जो है पूरा खत्म करते हैं। तो शांति निकेतन के बारे में थोड़ा बात करते हैं। ये कहाँ पे है सर? पश्चिम बंगाल में है, बीरभूमि जिले में, पश्चिम बंगाल के बीरभूमि जिले में है और पश्चिम बंगाल में ग्रामीण स्थान पर ये स्थित है। और विश्व प्रसिद्ध कवि, दार्शनिक और साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले रविंद्रनाथ टैगोर के कार्यों एवं दर्शनों से जुड़ा हुआ स्थल है शांति निकेतन। तो यहाँ से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि शांति निकेतन की बात हो रही है तो ये मान करके चल सकते हैं आपके रविंद्रनाथ टैगोर से जुड़ी हुई बात हो रही है। तो रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य का जो नोबेल था वो किस वर्ष दिया गया? 1913 में दिया गया। उनकी किस कृति के लिए दिया गया? तो गीतांजलि के लिए दिया गया, ये आपको पता होगा। 1921 में शांति निकेतन जो है विश्व भारती के नाम से एक विश्वविद्यालय के रूप में परिवर्तित हो गया, ठीक है। शांति निकेतन था, वर्तमान में इसको विश्व भारती विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। 1951 में विश्व भारती को एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया और एक राष्ट्रीय महत्व का संस्थान जो है इसको घोषित कर दिया गया। ये शांति निकेतन। होयसल के पवित्र मंदिर समूह के बारे में बात करते हैं तो होयसल के पवित्र मंदिर समूह में दक्षिण भारतीय राज्य कर्नाटक के तीन मंदिर जो हैं वो शामिल हैं। वो तीन मंदिर कौन कौन से हैं सर? पहला है चेन्ना केशव मंदिर जो कि कहाँ पे है? बेलूर में है। होयसलेश्वर मंदिर जो कि हेलेबिड में है और केशव मंदिर जी आपका सोमनाथपुरम मैसूर जिले में है, ठीक है। अब इनके बारे में जो अतिरिक्त जानकारी है वो हम यहाँ से देखेंगे। देखिए बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में इन मंदिरों का निर्माण हुआ। बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में इन मंदिरों का जो होयसल के मंदिर है इनका निर्माण हुआ। चेन्ना केशव मंदिर जो है ये भगवान विष्णु को समर्पित है। होयसलेश्वर मंदिर ये शिव को समर्पित है। केशव मंदिर जो है ये जो है एक वैष्णव हिंदू मंदिर है जो कावेरी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। अब इसमें कुछ चीजें यहाँ से देख लेते हैं रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में। रविंद्रनाथ टैगोर जन्म इनका 7 मई 1861 को हुआ। पिता का नाम देवेंद्रनाथ टैगोर, माता का नाम शारदा देवी, पत्नी थी इनकी मृणालिनी देवी। आजकल देखे होंगे पेपरों में पत्नियों के नाम काफी सारे पूछे जाते हैं, तो ये भी मैंने लिख दिया है, ठीक है। नोबेल प्राइज आपको पता है इनको 1913 में मिला, गीतांजलि के लिए मिला। मृत्यु इनकी 7 अगस्त 1941 को कलकत्ता में ही हुई।
और इनको नाउ नाइटहुड की उपाधि दी गई थी। नाइटहुड की उपाधि दी गई थी, किसके द्वारा दी गई थी ये तो पता है आपको, नाइटहुड की उपाधि दी गई थी। आपको ये पता होना चाहिए किसने इनको नाइटहुड की उपाधि दी थी, तो जॉर्ज पंचम के द्वारा इनको नाइटहुड की उपाधि दी गई थी। और इसी नाइटहुड की उपाधि को इन्होंने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध स्वरूप जो है वापस कर दिया था। ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919, याद रखेंगे। शांति निकेतन या फिर आपका विश्व भारती, ठीक है, 1921 इसको याद रखेंगे। इनके कुछ उपन्यासों के नाम जो कि काफ़ी चर्चित रहे हैं और काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं, जैसे गोरा, चोखेर बाली और घरे बायरे, नष्ट नीड, योगा योगी, उनके उनके कुछ प्रसिद्ध उपन्यास हैं। इनकी कुछ कहानियां भी पूछी जाती हैं, जैसे काबुली वाला, ये काफ़ी बार पूछी गई है। ठीक है, काफ़ी एग्जाम्स में पूछी जाती है काबुली वाला किसकी कहानी है, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर की कहानी है काबुली वाला। इसके अलावा अपरिचिता और अनाथ, ये इनके कहानियां हैं। इनके कुछ नाटक हैं जैसे डाकघर, द पोस्ट ऑफिस, ये इस तरीके से आता है, डाकघर नहीं आता है लिखा हुआ, दरअसल ये पूछ लेता है पोस्ट ऑफिस के नाम से पूछता है। ठीक है, तो याद रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। तो इनका नाटक है डाकघर, राजा। एक गीत भी इन्होंने लिखा था एकला चलो रे, जो काफ़ी फेमस है, एकला चलो रे, ये भी याद रखेंगे। इसके अलावा हमारा जो राष्ट्रीय गान है वो भी आप जानते हैं, इन्हीं द्वारा रचित है, जन गण मन, इसकी रचना इन्होंने 1911 में की थी और 27 दिसंबर 1911 को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में इसको पहली बार गाया गया था, ये भी आपको पता होगा। आमार सोनार बंगला, इस गीत की रचना इन्होंने 1905 में की थी, बंगाल विभाजन के टाइम पे। आमार सोनार बंगला जो था ये बाद में स्वतंत्र जो बांग्लादेश है उसका राष्ट्रगीत, राष्ट्रगान बना था। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि भी रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी और 1929 और 1937 में इन्होंने विश्व धर्म संसद में भाषण भी दिया था। इनको गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है, इनको कोबी गुरु कहा जाता है। इसके अलावा इनको विश्व कोबी, ठीक है, ये जो एक तरह से कह सकते हैं, ये जो ये शब्द आपको दिख रहे हैं, ये बंगाली एक तरह से कह सकते हैं ना, बंगाली जो लैंग्वेज होती है उससे जुड़े हुए शब्द हैं। कोबी गुरु, जैसे कोबी गुरु का मतलब हिंदी रूपांतर आप देखेंगे तो कवि गुरु हो जाएगा। ठीक है, विश्व कोबी, विश्व कोबी, विश्व कोबी का मतलब इसका हिंदी रूपांतर अगर आप करेंगे तो विश्व कवि हो जाएगा इसका। तो ये थोड़ा सा इसमें जो फ्लेवर आ रहा है ना, तो वो बंगाली वाला फ्लेवर आ रहा है, कोबी गुरु विश्व कोबी, तो ये याद रखेंगे। अब ये पहला था आपका शांति निकेतन के बारे में बात हो रही थी, होयसल के मंदिर समूह के बारे में बात हुई है। तो होयसल मंदिरों को कभी-कभी हाइब्रिड या बेसर भी कहा जाता है, हाइब्रिड या बेसर भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी जो वास्तुकला शैली है, न तो वो नागर है, न वो कह सकते हैं कि आपकी जो द्रविड़ शैली है वो भी नहीं है। ठीक है, तो मतलब एक तरह मिली मिली जुली जो एक तरह से कहते हैं मिक्सचर टाइप का जो इसका शैली है, जो होयसल के मंदिर, तो मिक्स शैली में बनाए गए हैं। तो होयसल वास्तुकला जो है मध्य भारत में प्रचलित भूमिजा शैली, उत्तर एवं पश्चिमी भारत की नागर और कल्याणी शैली, चालुक्यों द्वारा समर्थित कर्नाटक द्रविड़ शैलियों के विशिष्ट मिश्रण के लिए जानी जाती है। मतलब किसी एक शैली में नहीं बने हुए हैं, ये सभी शैलियों का मिश्रण प्रतीत होता है जो होयसल के मंदिर समूह है। होयसल राजवंश के बारे में बात करेंगे। होयसल राजवंश की राजधानी कई बार पूछी गई है, तो द्वार समुद्र या हेलेबिड इसको कहा जाता है। जो होयसल थे ये कल्याणी चालुक्यों के सामंत हुआ करते थे और इस वंश का जो संस्थापक था होयसल राजवंश का नृप काम द्वितीय था। इस वंश का सबसे प्रतापी राजा था विष्णुवर्धन, जिसको बिट्टी देव के नाम से भी जाना जाता है, ऑल्सो कॉल्ड एज बिट्टी देव। और विष्णुवर्धन जो है ये प्रारंभ में जैन धर्म के अनुयायी थे, बाद में ये रामानुज के प्रभाव से वैष्णव बन गए थे, वैष्णव जो मत है उसके अनुयायी बन गए थे। तीनों मंदिरों के बारे में बात हो रही थी, तीन मंदिर जिनको शामिल किया गया है। चेन्ना केशव मंदिर, ये विष्णुवर्धन ने जो है इसको बनवाया था 1116 में, और विष्णुवर्धन ने चेन्ना केशव मंदिर का निर्माण चोलों पर अपनी विजय के उपलक्ष्य में जो है इसका निर्माण करवाया था। ये बेलूर में है, यागाची नदी के तट पर है और इसका जो आकार है बिल्कुल तारे जैसा है, स्टार के जैसा आकार है इसका, और ये भगवान विष्णु को समर्पित है। होयसलेश्वर मंदिर जो कि हेलेबिड में है, ये दरअसल में दो मंदिरों का समूह है। होयसलेश्वर मंदिर जो है दरअसल में इससे दो मंदिर संलग्न है, दो मंदिरों का समूह है और ये शिव को समर्पित मंदिर है। केशव मंदिर की बात करेंगे तो सोमनाथपुरम में है, इसको त्रिकुटा मंदिर के रूप में देखा जाता है। ये कृष्ण के तीन रूप हैं, त्रिकुटा का मतलब कृष्ण के ये तीन रूप हैं, जनार्दन, केशव और वेणुगोपाल। तो उनको समर्पित ये मंदिर है केशव मंदिर, विशेष रूप से वैष्णव समुदाय के लोगों से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो ये कुछ अतिरिक्त जानकारी थी इसमें। और देखिए जहाँ पे जरूरी है एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वहीं पर मैं देने का प्रयास करता हूँ। ऐसे नहीं कि हर जगह पर मतलब ये ज़बरदस्ती जहाँ पर कुछ औचित्य उसका है या नहीं है, ज़बरदस्ती उस जगह पर अतिरिक्त जानकारी ढूंढ ढूंढ के लाओ, तो वो जो है वो एक सही अप्रोच नहीं है। ठीक है, जहाँ पर लगता है कि हाँ इसके बारे में थोड़ा सा और अंदर जाया जा सकता है या फिर यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है, तो वो थोड़ा सा जानना जरूरी हो जाता है। तो देखिए ये विश्व धरोहर स्थल है, इनको क्या करेंगे आप, देखो रट तो नहीं सकते, तो केवल एक बार थोड़ी सी हल्की हल्की रीडिंग अपनी बुक में मार लीजिएगा। विशेष रूप से जो उत्तर प्रदेश के स्थल हैं उनको थोड़ा सा देख लीजिएगा, कब कब वो यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किए गए, इस तरीके से देख लीजिएगा। जैसे यहाँ पर आगरा का किला है तो ये उत्तर प्रदेश में आप जानते हैं, 1983 में इसको सूची में शामिल किया गया। ताजमहल को भी 1983 में शामिल किया गया। फतेहपुर सीकरी ये भी जो है आगरा जिले में ही है और मेरा होम टाउन है फतेहपुर सीकरी। 1986 में इसको जो है शामिल किया गया यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में। तो काफ़ी मतलब 42 स्थल हैं, तो इनको एक बार देख लीजिएगा। मैं पढ़ूंगा तो समय वेस्ट होगा, क्योंकि समझाने के लिए उसमें कुछ है नहीं, तो मैं आपका समय वेस्ट नहीं करना चाहता। ठीक है, देख लीजिएगा इसको एक बार। अब इसके बाद में आता है आई टू यू टू द्वारा संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम का अनावरण। आई टू यू टू समूह द्वारा संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम का अनावरण, इसके बारे में बात करते हैं। बाईस बाईस सितंबर 2023 को आई टू यू टू समूह के द्वारा संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम यानी जॉइंट स्पेस वेंचर का अनावरण किया गया है। आई टू यू टू समूह के जो देश हैं, चार देश जो हैं, उनके द्वारा न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के दौरान यह घोषणा की गई थी। ठीक है, जो जॉइंट स्पेस वेंचर है इसकी घोषणा 78वें सत्र के दौरान की गई, संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के दौरान।
और आई टू यू टू देशों के बीच में ये जो संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम है, ठीक है, जॉइंट स्पेस वेंचर है, ये आर्टेमिस समझौते के सिद्धांतों को पालन करते हुए जो है ये निर्णय लिया गया, आर्टेमिस समझौते के अनुरूप है। आर्टेमिस समझौते के बारे में पिछली क्लासेस में मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। और ये आई टू यू टू है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि आई टू यू टू जो समूह है इसमें चार देश कौन से कौन से, तो मतलब आई टू का मतलब है दो आई, आई आई और यू यू, ठीक है। तो आई मतलब यहाँ से हो गया आपका इंडिया और दूसरी आई का मतलब हो गया आपका इसराइल, पहले यू का मतलब यूएसए हो गया और दूसरे यू का मतलब हो गया आपका यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात। चार देश जो है आई टू यू टू समूह में शामिल हैं, इंडिया, इसराइल, यूएसए और यूएई, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। इस समूह को आर्थिक सहयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंच के नाम से जाना जाता है और व्यापक रूप से आई टू यू टू का जो उद्देश्य है, ठीक है, वो छह पारस्परिक रूप से पहचाने के क्षेत्रों में संयुक्त निवेश को प्रमोट करना है। छह क्षेत्र हैं जिसमें ये आई टू यू टू समूह के देश जो हैं वो एक तरह से कह सकते हैं कंबाइंड इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करने का काम करते हैं, जैसे जल के क्षेत्र में, ट्रांसपोर्टेशन परिवहन के क्षेत्र में, स्पेस के क्षेत्र में, हेल्थ के सेक्टर में, या फिर आपकी फूड सिक्योरिटी के मामले में, एनर्जी के मामले में, ये छह क्षेत्रों में जो है संयुक्त निवेश को प्रोत्साहित करने का काम जो है आई टू यू टू समूह के देशों के द्वारा किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ से आई टू यू टू समूह में शामिल चारों देश जो है आर्टेमिस समझौते के हस्ताक्षर करता है। आर्टेमिस समझौता मैंने आपको पहले ही बता दिया था। भारत कनाडा विवाद के बारे में बात करते हैं। 18 सितंबर 2023 को क्या हुआ, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो, इनके द्वारा कनाडा की संसद के निम्न सदन जिसको हाउस ऑफ कॉमन्स के नाम से जाना जाता है, हाउस ऑफ कॉमन्स को संबोधित करने के दौरान सिख नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में भारत सरकार की संलिप्तता का आरोप लगाया गया। यानी कनाडा में जो एक सिख नेता है हरदीप सिंह निज्जर, इसकी हत्या कर दी गई और कनाडा ने, जो कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने अपने जो निम्न सदन है हाउस ऑफ कॉमन्स, उसमें ये कहा कि ये जो हत्या हुई है ये भारत सरकार के मिलीभगत से हुई है, भारत सरकार की संलिप्तता से हुई है, ठीक है। और ध्यातव्य है कि फाइव आईज द्वारा साझा की गई खुफिया जानकारी के आधार पर ही कनाडा सरकार के द्वारा हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में भारत की संलिप्तता का दावा किया गया है। तो ये घटनाक्रम रहा जिसका भारत के द्वारा भी जवाब दिया गया, भारत के द्वारा भी विरोध किया गया। तो इसका आप जो एक तरह से कह सकते हैं इसकी भूमिका है उसको पहले समझते हैं। देखिए 8 जून 2023 को ओंटेरियो, कनाडा के ब्रैम्पटन में खालिस्तान समर्थकों द्वारा एक रैली निकाली गई जो कि पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की उनके अंगरक्षकों के द्वारा नृशंस हत्या की झांकी पर आधारित थी। ये झांकी कनाडा के सिख अलगाववादी समूहों के द्वारा अपनी वार्षिक परेड के तहत निकाली गई थी, जिसके माध्यम से वे 1984 के ऑपरेशन ब्लू स्टार के विरुद्ध अपना विरोध प्रदर्शित करते थे।
भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा कनाडा में इस प्रकार की घटना पर आपत्ति जताते हुए इसे भारत कनाडा संबंधों के अनुकूल नहीं बताया गया और 18 जून 2023 को हरदीप सिंह निज्जर, जो कि भारतीय मूल का एक कनाडाई सिख है, जिसे भारत के द्वारा आतंकी भी घोषित किया गया था, इसकी एक गुरुद्वारे के पास गोली मार करके हत्या कर दी गई। तो इन सारी चीजों को किस तरीके से रिलेट किया इन्होंने, मतलब एक रैली वगैरह ये सारी चीजें निकाली, ठीक है। भारत ने इसका विरोध किया, भारत के द्वारा इसका विरोध किया गया कि जो भारत और कनाडा के संबंध हैं भाई कहीं ना कहीं उनमें खटास पड़ जाएगी इस तरीके से आप अगर रैली निकालोगे तो। तो उसके बाद में हरदीप सिंह निज्जर की जो है हत्या हो जाती है। तो कनाडा ने ये सोचा कि क्योंकि भारत इसके विरोध में था, इस रैली के विरोध में था, तो हरदीप सिंह निज्जर की हत्या जो है वो भारत ने ही करवाई है, इस तरह के आरोप जो है कनाडा के द्वारा लगाए गए। भारत में जो है वाद विवाद और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का जो पूरी कहानी है वो चलती रही थी, ठीक है। तो <clears throat> तो इस तरह की जो घटना हुई उससे क्या हुआ कि कनाडा ने क्या किया, जो भारतीय उच्चायोग है कनाडा में उसमें से जो वरिष्ठ राजनयिक था, ठीक है, एम्बेसडर जो था, उसको देश से निकाल निकाल दिया। और इसी तरह की जो कार्रवाई है वो भारत के द्वारा भी करी गई। तो इस तरीके से चीज़ें चलती रही। अब इसमें एक टर्म आया था आपका फाइव आईज, ठीक है, five eyes, R O R O में भी फाइव आईज से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया। तो फाइव आईज इंटेलिजेंस ये क्या है? फाइव आईज एक बहुपक्षीय खुफिया संगठन है, इंटेलिजेंस अलायंस है, और इस संगठन के जो सदस्य देश हैं उसमें कौन कौन से हैं, तो ये पूछा गया था अभी आर ओ में क्वेश्चन कि संगठन के सदस्य देशों में कौन कौन हैं। मतलब एक स्टेटमेंट के आधार पर क्वेश्चन था कि फाइव आईज के बारे में, मतलब पहला स्टेटमेंट ये दे रखा था कि इसके संगठन, इस संगठन के सदस्य देश कौन कौन से हैं, तो उसमें Australia, Canada, New Zealand, UK, America. तो इसमें से एक भी कंट्री अगर वो इधर उधर मिस कर देगा और आप थोड़ा सा भी ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो ध्यान रखेंगे Australia, Canada, New Zealand, UK और अमेरिका जो है वो फाइव आईज के क्या हैं, सदस्य हैं। ये राष्ट्र जो है अपनी साझा राष्ट्रीय हितों की रक्षा के लिए एक दूसरे के साथ में जो खुफिया जानकारी है वो साझा करते हैं और एक दूसरे के मामलों में सहयोग करते हैं, ठीक है। इसके बाद में आता है कि भारत जो है वो ओ I am L प्रमाण पत्र जारी करता देश बन गया है। 14 सितंबर 2023 को केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के द्वारा जारी एक विज्ञप्ति के अनुसार भारत जो है वो विश्व भर में बाट वगैरह जो होते हैं, बाट मतलब जो से आप सामान वगैरह लेने जाते हैं, जो बाट होते हैं तोलने वाले, बाट और मापन उपकरणों को बेचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकृत ओ I am L प्रमाण पत्र जारी करने वाला प्राधिकरण बन गया है। तो ठीक है, तो भारत तेरहवां देश है। भारत जो है वो कौन सा देश है? वो तेरहवां देश है पूरे विश्व में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकृत ओ I am L प्रमाण पत्र जो है जारी कर सकता है।
तो याद रखने की चीज़ यही है सबसे इंपॉर्टेंट तो कि भारत विश्व में कौन सा देश है जो ओ I am L प्रमाण पत्र जारी करने वाला प्राधिकरण बन गया है, तो भारत तेरहवां देश है। अब इसमें बार बार एक टर्म यूज हो रहा है O I am L. O I M L का है, इसका मतलब है international organisation of legal metrology. International organisation of legal metrology, इसकी स्थापना हुई 1955 में। इसका काम क्या है? इसका काम है विधिक माप विज्ञान कानून, इसमें प्रयोग के लिए वैश्विक मानकों का निर्माण करना। ओ I am L का मिशन देशों में एक ऐसी प्रभावी विधिक माप विज्ञान अवसंरचना यानी एक ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर को स्थापित करने में सक्षम बनाना है जो परस्पर संगत और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त हो। वर्तमान में ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ओ I am L, इसमें जो सदस्य राष्ट्र हैं, सदस्य देश हैं, उनकी संख्या कितनी है? चौंसठ है। ठीक है, इसके बाद में आती है आपकी विश्व प्रतिभा रैंकिंग 2023। जो विश्व प्रतिभा रैंकिंग है ये किसके द्वारा जो है इसका प्रकाशन किया जाता है? विश्व प्रतिभा रैंकिंग का प्रकाशन किया जाता है आईएमडी के द्वारा, institute of management development IMD के द्वारा वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग का जो है प्रकाशन किया जाता है। सितंबर 2023 में आईएमडी के द्वारा ये जो रैंकिंग है 2023 के लिए ये जारी की गई। दसवां इसका एडिशन था, चौंसठ देशों को इसमें शामिल किया गया। तो विश्व प्रतिभा रैंकिंग में सबसे ऊपर जो देश है वो स्विट्जरलैंड है। ठीक है, अब याद क्या करना है वो देख लेना यहाँ से। स्विट्जरलैंड सबसे ऊपर है, सबसे ज्यादा प्रतिभा के मामले में स्विट्जरलैंड आगे है। भारत का जो स्थान है इसमें फिफ्टी सिक्स्थ है, छप्पनवें स्थान पर है। पिछले साल भारत बावनवें स्थान पर था, ठीक है, और चार स्थान नीचे चला गया है। अब यहाँ से देखेंगे मुख्य मुख्य चीजें तो ये हो गई। एक तो के सबसे टॉप कंट्री कौन सी है, स्विट्जरलैंड। इंडिया की रैंकिंग हमको याद करनी ही करनी है, छप्पनवीं रैंकिंग है। एशिया पैसिफिक वाला जो एरिया है, एशिया प्रशांत वाला जो क्षेत्र है, तो इसके देशों की संख्या चौदह है और इन चौदह देशों में जो है आ, सबसे ऊपर कौन सा कंट्री है, तो वो सिंगापुर है। तो सिंगापुर यहाँ पूरे विश्व की बात नहीं कर रहे हैं, एशिया प्रशांत क्षेत्र की बात कर रहे हैं। एशिया प्रशांत क्षेत्र में सिंगापुर को सबसे जो है अच्छा स्थान प्राप्त हुआ है, पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ओवरऑल रैंकिंग में देखेंगे, पूरे विश्व की रैंकिंग में देखेंगे तो सिंगापुर की रैंकिंग जो है वो आठवीं है और एशिया पैसिफिक क्षेत्र में भारत की रैंकिंग कितनी है, बारहवीं है। तो ये जो है एशिया पैसिफिक वाली रैंकिंग, इसको मतलब एक बार पढ़ लीजिएगा और लोड लेने की जरूरत नहीं है। मुख्य रूप से याद रखना है भारत छप्पनवें स्थान पर है, पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग 2023। ठीक है, और सर्वश्रेष्ठ देशों की जो रैंकिंग है ये US news and world report के द्वारा जो है जारी की जाती है और इसका US news and world report का जो कह सकते हैं हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे वॉशिंगटन डीसी में। इस सूची में भारत तीसवें स्थान पर है, ठीक है। भारत का स्थान कौन सा है? तीसवां स्थान है। कनाडा जो है वो दूसरे स्थान पर है, स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है, ठीक है। और ये 2022 में भी स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर था। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी? सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग की। सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर, कनाडा दूसरे स्थान पर, भारत तीसवें स्थान पर है। तीसरे चौथे पर आपके स्वीडन और ऑस्ट्रेलिया हैं, जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है आपके लिए, याद करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अमेरिका पांचवें स्थान पर है। अंतिम स्थान पर कौन है? तो ईरान है। ईरान सतासीवें स्थान पर है, ठीक है। तो यहाँ पे याद क्या क्या रखना है? पहले स्थान पर आपका स्विट्जरलैंड हो गया, भारत की रैंकिंग छप्पनवीं हो गई, अंतिम स्थान ईरान को मिला है। विश्व की दस सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएं, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यहाँ से टॉपिक है आपका और यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना जो है बन सकती है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है, तो इसको थोड़ा सा ठीक तरीके से देखना। देखिए फोर्ब्स के द्वारा 2 जनवरी 2024 को 2024 में विश्व की शीर्ष 10 अर्थव्यवस्थाएं, टॉप लार्जेस्ट इकोनॉमीज जो हैं, टॉप 10 लार्जेस्ट इकोनॉमीज जो हैं, उनके आंकड़े जो है फोर्ब्स के द्वारा जारी किए गए हैं। उसमें सबसे ऊपर जो देश है वो है यूएसए 2024 में जीडीपी के संदर्भ में, ठीक है। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के संदर्भ में संयुक्त राज्य अमेरिका पहले स्थान पर है, फिर इसके बाद में चाइना है, जर्मनी है, जापान है। चाइना दूसरे स्थान पर, जर्मनी तीसरे स्थान पर, जापान का स्थान चौथा है। और जीडीपी के संदर्भ में वैश्विक स्तर पर ग्लोबली पूरे दुनिया में देखा जाए तो भारत का स्थान जीडीपी के मामले में पांचवा है। तो ये उन्हीं देशों की सूची दे रखी है। पहले स्थान पर साहब आपका यूएसए हो गया, दूसरे स्थान पर चाइना हो गया, तीसरे स्थान पर जर्मनी, चौथे पर जापान, पांचवें पे भारत। तो ये बीच के नाम याद रख लेना, आंकड़े याद रखने की जरूरत नहीं है। पहली बात तो कि आप ये सोच रहे हो कि ये सारी चीजें हम कैसे याद रखेंगे, मत याद करना। यहाँ से केवल ये क्रम जरूर याद कर लेना, USA, China, Germany, Japan, Bharat, USA, China, Germany, Japan, Bharat, ठीक है। तो ये क्रम याद रखना, भारत की रैंकिंग याद रखना पांचवें स्थान पर है। और अगर रख सको याद तो भारत के दो डेटा याद रख लेना, भारत के दो डेटा याद रख लेना। पहला डेटा कौन सा याद रखना है कि भारत की प्रति व्यक्ति जीडीपी यूएस डॉलर यानी थाउजेंड यूएस डॉलर में कितनी है, 2.61, ठीक है। भारत की पर व्यक्ति जीडीपी जो है वो 2.61 थाउजेंड यूएस डॉलर है। अब यहां से देखेंगे वार्षिक जीडीपी की जो ग्रोथ रेट है, वार्षिक जीडीपी की जो वृद्धि दर है भारत की, वो इस रिपोर्ट के अनुसार 5.9% है, 5.9% है, ये याद रखेंगे। इसके अलावा इस आंकड़ों में से कोई भी आंकड़ा याद नहीं रखना है, ठीक है।
अब जीडीपी के संदर्भ में वैश्विक स्तर पर रसिया का स्थान क्या रहा है, पढ़ लेना, याद रखने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से जो एक और चीज है जो आपको याद रखनी है वो कौन सी है, वो ये है कि वार्षिक जीडीपी वृद्धि दर में सबसे ज्यादा वृद्धि दर भारतीय अर्थव्यवस्था की है। जीडीपी की जो ग्रोथ रेट दे रखी है सभी देशों में ग्रोथ रेट के मामले में जीडीपी की जो वृद्धि दर है उसके मामले में भारत सबसे आगे है। भारत की जो ग्रोथ रेट है वो सबसे ज्यादा है 5.9%। जर्मनी, यूके, जर्मनी और यूके यूनाइटेड किंगडम जो कि एक विकसित अर्थव्यवस्था की कैटेगरी में आते हैं, जर्मनी और यूके जैसी अर्थव्यवस्थाओं की जो वार्षिक जीडीपी ग्रोथ रेट है वो ऋणात्मक है, ठीक है। यानी यहाँ से हम देखेंगे जर्मनी की जो ग्रोथ रेट है इस रिपोर्ट के अनुसार माइनस पॉइंट वन परसेंट, यूके की जो ग्रोथ रेट है जीडीपी की वो माइनस पॉइंट थ्री परसेंट है। तो ये चीजें याद रखनी है, ठीक है। जॉर्जिया द्वारा हिंदू विरासत माह घोषित कर दिया गया अगस्त 2023 में। अमेरिकी राज्य, अमेरिका का एक स्टेट है जॉर्जिया, जॉर्जिया के गवर्नर हैं ब्रायन कैम्प। इन्होंने आधिकारिक तौर पर जो अक्टूबर का महीना है उसको हिंदू विरासत माह के रूप में घोषित किया है, ठीक है। अक्टूबर माह में आपको पता है महात्मा गांधी की जयंती पड़ती है, ठीक है। अब महात्मा गांधी के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, वैसे पूरी जो आप देखेंगे तो मॉडर्न हिस्ट्री में काफ़ी सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेंगी, ठीक है। वो मैंने ऑलरेडी आपको करा दिया है तो अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। महात्मा गांधी का जन्म आपको पता ही है 2 अक्टूबर 1869 गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। तो अक्टूबर माह में क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पड़ती हैं, महात्मा गांधी का जन्म दिवस होता है और कुछ प्रमुख हिंदू त्यौहार जैसे नवरात्रि हो गया, दशहरा हो गया, ये भी अक्टूबर के महीने में ही पड़ते हैं। तो इस वजह से इसी माह को जो है जॉर्जिया के द्वारा हिंदू विरासत माह के रूप में घोषित कर दिया गया है। तो जॉर्जिया उन राज्यों की सूची में शामिल हो गया है जिन्होंने हिंदू विरासत और संस्कृति के महत्व को मान्यता प्रदान की है। अप्रैल 2023 में जॉर्जिया ने हिंदू फोबिया की निंदा करते हुए एक ऐतिहासिक प्रस्ताव पारित किया था, जिससे वह ऐसा करने वाला पहला अमेरिकी राज्य बन गया था। वैश्विक शांति सूचकांक ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023, भारत की रैंकिंग 126वीं है, ठीक है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग कितनी है? 126वीं है। और कुछ प्रमुख सूचकांक कैसे हैं सर? रैंकिंग तो आपको याद रखनी रखनी है, लेकिन कुछ विशेष सूचकांक ऐसे हैं जिनके बारे में आपको ये भी याद रखना है कि ये जो रैंकिंग है वो किस संस्थान के द्वारा या किस थिंक टैंक के द्वारा या किस एनजीओ के द्वारा प्रकाशित की जाती है, मतलब ये रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है, तो उस संस्था का नाम भी आपको पता होना चाहिए। जैसे उनमें से एक है आपका जो वैश्विक शांति सूचकांक के बारे में बात कर रहा हूँ, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि वैश्विक शांति सूचकांक जो है वो किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो ये institute for economics and peace IEP, IEP, IEP क्या है? ये ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में स्थित एक अग्रणी विचार मंच है, थिंक टैंक है, जिसका नाम है institute for economics and peace. इसके द्वारा वैश्विक शांति सूचकांक के आंकड़े जारी किए जाते हैं, ठीक है। अब इसमें याद क्या रखना है? याद ये रखना है कि सर इसमें जो है पहले क्षेत्र के हिसाब से देखते हैं, मतलब देश के हिसाब से नहीं देख रहे हैं हम, पूरे एक बृहद क्षेत्र के आधार पर देख रहे हैं। तो यूरोप वाला जो क्षेत्र है वो विश्व का सबसे शांतिपूर्ण क्षेत्र जो है इस सूची के अनुसार बना हुआ है। और सबसे अशांत क्षेत्र कौन सा है, तो वो है आपका मिडिल ईस्ट और उत्तरी अफ्रीका का जो क्षेत्र है, इसको संयुक्त रूप से मेना बोलते हैं, M E N A, Middle East and North Africa, ठीक है, तो इसको मेना बोलते हैं। तो ये जो है मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका का क्षेत्र, ये विश्व का सबसे आसान क्षेत्र है और यूरोप जो है विश्व का सबसे शांतिपूर्ण क्षेत्र। ये क्षेत्रों की बात हो रही है, अभी देशों की बात नहीं हो रही है, ठीक है, देशों की बात नहीं हो रही है। और इसके साथ साथ यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जानकारी ये भी दे रखी है कि जो पिछली रैंकिंग थी उसकी तुलना में वैश्विक शांति का जो औसत स्तर है उसमें गिरावट दर्ज की गई है, 0.42% की गिरावट दर्ज की गई है ओवरऑल सभी कंट्रीज को मिलाकर के, जो कि इसमें 163 जो देश हैं वो इसमें शामिल किए गए हैं। तो पूरे एक देशों के आंकड़े लिए जाएं तो सभी देशों को मिलाकर के जो वैश्विक शांति का जो औसत स्तर है उसमें 0.42% का लॉस हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है सर? आइसलैंड, ठीक है। आइसलैंड जो है वो सबसे शांतिपूर्ण देश है। आइस का मतलब ही होता है ठंडा, तो मतलब ठंडे लोग हैं यहाँ के बिल्कुल भी, ठीक है, मतलब गर्म नहीं होते हैं, शांति से काम लेते हैं। उसके बाद में डेनमार्क, फिर आयरलैंड, ये तीन देश जो हैं ये सबसे शीर्ष देश हैं ग्लोबल पीस इंडेक्स में। सबसे अशांत देशों की बात करेंगे तो सभी याद नहीं करने, लास्ट वाला आपको पता ही है अफगानिस्तान, ठीक है, ये इसी स्थान पे रहता है एक अफगानिस्तान, ये जो है ग्लोबल पीस इंडेक्स में सबसे जो है अशांत देश के रूप में इसको जो है कैटेगराइज किया गया है। भारत का स्थान 126वां मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था, तो भारत की स्थिति भी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, ठीक है। वैश्विक स्तर पर सत्रहवीं रैंक के साथ में भूटान जो है, साउथ एशियन कंट्री की बात करेंगे, दक्षिण एशिया का सबसे शांतिपूर्ण देश अगर हम बात करें तो भूटान है। और वैश्विक स्तर पर पूरे ग्लोबली देखा जाए तो ओवरऑल कैट ओवरऑल जो सूची है उसमें सत्रहवीं रैंक है इसकी, साउथ एशिया में पहला स्थान है शांति के मामले में। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, इसमें भारत की रैंकिंग सड़सठवीं है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने जो राष्ट्रीय current affairs कराए थे उसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वाली चीज़ें आपको बताई थी, ठीक है। और इंटरनेशनल में भी स्टार्टिंग में जो पहला वाला इसका जो पार्ट मैंने आपको दिया था उसमें भी मैंने काफ़ी सारी एक्स्ट्रा चीज़ें आपको current affairs के साथ में बताई थी। इसमें क्यों नहीं बता रहा हूँ, तो इसमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब बस इतना ही समझ लीजिए, इसमें ज़रूरत नहीं है, इसमें ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में अतिरिक्त अतिरिक्त जानकारी की आवश्यकता हो। अगर जहाँ पे होगी वो मैं आपको बताते चलूँगा, यहाँ पर प्रोवाइड भी कर दूंगा। जहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें होंगी कि मैं मान के चलिए मैं भूल गया, मुझे याद नहीं रहा, क्योंकि मैं भी इंसान ही हूँ, कभी कभी याद नहीं रहा, कोई पॉइंट छूट गया, तो उसको अब क्योंकि मैं पढ़ते हुए इसको चल रहा हूँ तो जहाँ पे कुछ अतिरिक्त जानकारी की आवश्यकता होगी तो मैं आपको बता दूंगा कि इस पर थोड़ा सा, इस वाले पोर्शन पर थोड़ा सा और ध्यान आपको देने की आवश्यकता है, ठीक है। तो ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत की रैंकिंग सर कौन सी है, सड़सठवीं है।
ऊर्जा संक्रमण सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा इसको जारी किया जाता है। अब जो विश्व आर्थिक मंच के द्वारा ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जारी किया गया, तो इसकी जो रिपोर्ट थी उस रिपोर्ट का नाम क्या है? तो रिपोर्ट का नाम है fostering effective energy transition 2023। Fostering effective energy transition 2023 इस रिपोर्ट के नाम से जो ऊर्जा संक्रमण सूचकांक के आंकड़े हैं वो जारी करे गए हैं। ठीक है, तेरहवां इसका संस्करण है और इस रिपोर्ट को एक्सचेंजर के सहयोग से प्रकाशित किया गया है। तो अब इसमें से याद क्या करना है, याद क्या करना है, याद ये करना है कि सबसे पहला देश कौन सा है? पहला देश है स्वीडन। ठीक है, स्वीडन ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में सबसे शीर्ष देश है स्वीडन, अंतिम देश है यमन। भारत की रैंकिंग सिक्सटी सेवंथ, जो कि मैंने आपको पहले ही बता रखी है। इसके बाद में आपकी आती है सतत विकास रिपोर्ट 2023, सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2023। इसमें भारत की रैंकिंग कितनी है? इसमें भारत की रैंकिंग है सर 112वीं। सतत विकास रिपोर्ट 2023 में भारत की रैंकिंग 112वीं है, ये आपको याद रखना है। अब इसमें थोड़ा सा आगे देखते हैं, फिर जो जरूरी चीजें हैं उन पर बात करेंगे। 21 जून 2023 को संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क, ठीक है, ये क्या है, इसके द्वारा ही जारी किया जाता है। जो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट है वो किसके द्वारा जारी की जाती है? ये संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क यानी अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क जो है ये इसके द्वारा जारी किया जाता है। आठवां एडिशन है इसका। थीम याद रखेंगे, सतत विकास रिपोर्ट का जो थीम है वो है इम्प्लीमेंटिंग द एसडीजी स्टिमुलस। ठीक है, इम्प्लीमेंटिंग द एसडीजी स्टिमुलस जो है ये सतत विकास रिपोर्ट 2023 का थीम है, ये भी आपको याद रखना है। इस सूचकांक में कुल 166 देशों को शामिल किया गया है। जो भारत की रैंकिंग आपने देखी थी 112, 112वीं, ये कितने देशों में से है? 166 देशों में से। 166 देशों में से जो है भारत की रैंकिंग 112वीं है। 2015 में सभी संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देश जो हैं उनके द्वारा सतत विकास के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए एजेंडा 2030 इसको स्वीकार किया गया था। ठीक है, तो एजेंडा 2030 जो है ये किससे संबंधित है, इस तरीके से भी प्रश्न बन सकता है। एजेंडा 2030, क्योंकि 2030 तक ये प्रासंगिक रहेगा। ठीक है, जब तक ये गोल्स जो हैं जो निर्धारित किए गए हैं जब तक ये पूरे नहीं हो जाते हैं तब तक ये जो एजेंडा है ये कहीं ना कहीं रेलेवेंट रहेगा एग्जाम्स के लिए। तो एजेंडा 2030 जो है, ठीक है, ये किससे संबंधित है? ये सतत विकास से संबंधित है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से संबंधित है। अब ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, एनसीईआरटी आपने पढ़ी होगी तो आपको पता होगा। ठीक है, अब ऐसे बहुत ज़्यादा ऐसी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं है सतत विकास। सतत विकास का मतलब ये है कि एक तरह से हम कह सकते हैं कि जितने भी हमारी रिसोर्सेज हैं, जितने भी हमारे संसाधन हैं, हम उनका प्रयोग या उनका उपयोग या उनका दोहन इस तरीके से करें कि वे हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति भी कर सकें और हमारी जो आने वाली जनरेशन्स है उनके लिए भी जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो बचे रहें।
तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए डेवलपमेंट की ओर आगे बढ़ना, विकास यात्रा पर आगे चलना, वही सतत विकास होता है। ऐसे नहीं कि आपके पास कोई सामान है, मान करके चलिए आपके पास कोई संपत्ति रखी है और आपकी आने वाली जनरेशन है, आपके बच्चे हैं, और आपने अपने बच्चों के बड़े होने तक ही वो सारी चीज़ें समाप्त कर दी, बच्चों के लिए कुछ बचा ही नहीं, तो वो एक तरह से सतत विकास नहीं होगा। लेकिन आप, आपके पास आज की डेट में जितनी भी चीज़ें हैं, आप उनका यूज इस तरीके से कर रहे हैं कि आपके आने वाले समय में जो आपकी जनरेशन आएंगी उनके लिए भी वो चीज़ें बची रहें, तो वो एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एक कह सकते हैं नियम होता है, ठीक है। <clears throat> तो 2015 में एजेंडा 2030 को अंगीकृत किया गया था। इसमें 17 एसडीजी गोल्स, ठीक है, 17 सतत विकास लक्ष्य और एक सौ उनहत्तर जो है सब गोल्स, उपलक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। 17 विकास लक्ष्यों के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया है। जो भी लक्ष्य हैं उसमें 17 लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं देशों के समूह के द्वारा, उनको 2030 तक जो है हर हालत में प्राप्त किया जाना है, ठीक है। तो ये उसके बारे में कुछ बेसिक सी जानकारी। और हम बात कर रहे थे सतत विकास रिपोर्ट 2023 के बारे में, जिसमें भारत की रैंकिंग 112 है, एक सौ छियासठ देशों को इसमें शामिल किया गया है। इसमें से सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है वो आप याद रखेंगे, फिनलैंड है सर, ठीक है। सतत विकास जो आपका जो इंडेक्स है इसमें फिनलैंड पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर स्वीडन है, तीसरे स्थान पर डेनमार्क है। इस तरीके से याद रख सकते हैं। टर्म याद रखें, फिश डे, फिश डे मतलब एफ आई का मतलब फिनलैंड, एस का मतलब स्वीडन और डी ई का मतलब डेनमार्क। फिश डे, तो इससे आपको पता चल जाएगा इस सूचकांक में पहले दूसरे स्थान पर कौन है। और सबसे अंतिम स्थान, क्योंकि इसमें एक सौ छियासठ देश हैं, तो एक सौ छियासठ में से जो सबसे लास्ट वाला देश है दक्षिणी सूडान, इसको याद रखेंगे, ठीक है। भारत को एक सौ बारहवां स्थान प्राप्त हुआ, ये भी आपको पता ही है। अब एक चीज और आ जाती है यहाँ से, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है सर, इसको थोड़ा सा आपको देख लेना है। ये जो पांच कंट्री दे रखे हैं ये आपके ब्रिक्स कंट्री हैं, ठीक है, ब्रिक्स देश हैं। तो अक्सर करके हमने देखा है जब भी हम current affairs पढ़ते हैं तो उसमें कोई भी रैंकिंग होती है, कोई भी सूचकांक इंडेक्स होता है, तो उसमें भारत को ब्रिक्स देशों, क्योंकि भारत भी ब्रिक्स समूह का एक देश है और ब्रिक्स जितने भी कंट्री हैं, ब्रिक्स समूह में जितने भी कंट्रीज आते हैं, उसमें भारत की स्थिति क्या है, उस तरीके से भी चीज़ों को इसमें बताया जाता है। तो यहाँ से प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए ब्राजील, रूस, भारत, चाइना और साउथ अफ्रीका, ये ब्रिक्स कंट्री हैं। तो प्रश्न किस तरीके से बन सकता है यहाँ से? पहला प्रश्न ये बन सकता है कि इस सूचकांक में या इस इंडेक्स में जो ब्रिक्स देश हैं उनको उनकी रैंकिंग के हिसाब से क्रम में लगाओ। तो इसमें सबसे अच्छी रैंकिंग किसकी है सर? रूस की। उसके बाद में कौन है? ब्राजील है। इसके बाद में चाइना है, इसके बाद में साउथ अफ्रीका है और अंतिम स्थान है भारत का। तो एक पॉइंट यहां से ये बन गया कि ब्रिक्स देशों की सूची में, ब्रिक्स देशों की सूची में और ये जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट चल रहा है, कौन सा चल रहा है मैं तो भूल गया यार, सॉरी, एक सेकेंड, हाँ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो हमारा रिपोर्ट है, इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट में ब्रिक्स देशों में भारत की जो रैंकिंग है वो कौन सी, अंतिम पांचवी रैंक है। भारत का स्थान पांचवा है। मैंने साइड में इसकी रैंकिंग भी लिख दी है। ब्रिक्स देशों में पहले स्थान पर रूस है, दूसरे स्थान पर ब्राजील है, तीसरे स्थान पर चाइना है, चौथे स्थान पर साउथ अफ्रीका है और पांचवें स्थान पर भारत है। ठीक है, तो ये रैंकिंग जो मैंने 1 2 3 4 5 यहाँ पे लिखा है, ये ब्रिक्स देशों के समूह के आधार पर लिखा है। ओवरऑल रैंकिंग यहाँ पर दे ही रखी है। तो इस सभी देशों की रैंकिंग आपको याद नहीं रखनी है, इन देशों का क्रम जरूर याद रख लेना। भारत की रैंकिंग मैंने बताई दी 112वीं। तो ये जो ब्राजील की अलग से रैंकिंग क्या है, रूस की अलग से रैंकिंग क्या है, भारत की अलग से रैंकिंग क्या है, भारत की तो आपको पता ही होनी चाहिए, चाइना की अलग से रैंकिंग क्या है, साउथ अफ्रीका की रैंकिंग क्या है, तो ये अलग अलग याद करने की इसको जरूरत नहीं है। ब्रिक्स देशों का क्रम याद रख लेना और इसके अलावा ये याद रख लेना कि ब्रिक्स देशों में जो सबसे अच्छी रैंकिंग है सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट में वो रसिया की उनचासवीं, ओवरऑल उनचासवीं रैंक है। ठीक है, तो बस ये चीजें याद रखनी है। इसके बाद में आती है आपके क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024। ठीक है, और 27 जून 2023 को ये किसके द्वारा जारी की गई है, ये क्यूएस के द्वारा जारी की गई है, क्विक्वेरेली साइमंड्स के द्वारा जारी की गई है। 20वां एडिशन है इसका और इसमें विश्व भर के चौदह सौ अट्ठानवे विश्वविद्यालयों को शामिल किया गया है। तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 जो है ये अब तक का सबसे बड़ा संस्करण है इसका। ठीक है, कितने इतने विश्वविद्यालय जो है कभी शामिल इसमें नहीं किए गए, अब की बार जो है सबसे ज्यादा विश्वविद्यालय इसमें शामिल किए गए चौदह सौ अंठानवे। तो ये याद रखेंगे। इसके बाद में इससे जुड़ी हुई कौन सी चीजें आपको याद रखनी है कि सबसे पहली बात तो यह आती है कि क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन सा संस्थान है, तो वो एमआईटी अमेरिका। ठीक है, एमआईटी अमेरिका यानी मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान जो कि अमेरिका में है, ये लगातार बारहवें वर्ष जो है पहले स्थान पर है। ग्यारह साल से लगातार बना हुआ है, इस साल यानी बारहवें वर्ष भी ये पहले स्थान पर है एमआईटी अमेरिका। बात हम किसकी कर रहे हैं, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग की कर रहे हैं, याद रखेंगे। ठीक है, और एशिया में अगर पूछा जाए तो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, ये एशिया में शीर्ष संस्थान है। पूरी रैंकिंग में QS world university overall ranking में जो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर है ये आठवें स्थान पर है, एशिया में पहले स्थान पर है। भारत के कितने संस्थान क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में शामिल किए गए, 45। ठीक है, अब यहां से क्योंकि ये भारत के संस्थानों के नाम दे रखे हैं, आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी दिल्ली, ठीक है, आईआईएससी बैंगलोर, आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी कानपुर। इसमें से क्या याद रखना है आपको, सारे याद नहीं रखने हैं, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। इसमें किस तरीके से चीज़ें याद रखनी है कि क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में जो 42 संस्थान भारत के शामिल किए गए उसमें से टॉप फाइव ये दे रखे हैं आपको, ठीक है, टॉप फाइव रैंकिंग पे जो है भारत के संस्थानों में वो दे रखे हैं। आपको चीज़ें किस तरीके से याद रखनी है कि क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारत के संस्थानों में किस संस्थान की रैंकिंग सबसे अच्छी है? आईआईटी बॉम्बे की, ठीक है, आईआईटी बॉम्बे की एक सौ उनचासवीं रैंकिंग है ओवरऑल। पूरी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे की रैंकिंग एक सौ उनचासवीं है, लेकिन भारत के संस्थानों के संदर्भ में अगर बात की जाए तो आईआईटी बॉम्बे पहले स्थान पर है। और क्योंकि आईआईटी कानपुर जो है ये उत्तर प्रदेश का संस्थान है, हम परीक्षा भी उत्तर प्रदेश की देने जा रहे हैं, तो आपको आईआईटी कानपुर की रैंक भी पता होनी चाहिए। ये जो है दो सौ अठहत्तरवें स्थान पर है ओवरऑल रैंकिंग में। और भारत के जो संस्थान है बयालीस संस्थान, उन बयालीस संस्थानों में से आईआईटी कानपुर का स्थान कौन सा है? पांचवा है सर, ठीक है। इस तरीके से चीजें आपको यहाँ से याद कर लेनी। इसके बाद में आती है आपकी टाइम्स हायर एजुकेशन एशिया विश्वविद्यालय रैंकिंग 2023। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग थी, उसमें पूरे विश्व के संस्थानों को शामिल किया गया था। इसमें जो टाइम्स हायर एजुकेशन है, इसमें एशिया के यूनिवर्सिटीज को रैंकिंग प्रदान की गई है। 22 जून 2023 को यूके की पत्रिका टाइम्स हायर एजुकेशन, ठीक है, ये यूके की एक मैगजीन है टाइम्स हायर एजुकेशन, इसके द्वारा एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स 2023 को जारी किया गया। ग्यारहवां एडिशन है, तेरह परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स के आधार पर जो है विश्वविद्यालयों को रैंकिंग प्रदान की गई है। 2023 में एशिया महाद्वीप के इकतीस क्षेत्रों के कितने संस्थानों को यहाँ पे शामिल किया गया? तो छह सौ उनहत्तर शिक्षण संस्थानों को इस रैंकिंग में शामिल किया गया। सबसे ज्यादा यूनिवर्सिटी किस देश की है? जापान की 117, भारत की कितनी है? 75, ठीक है। चीन दूसरे स्थान पर है यूनिवर्सिटीज की संख्या के मामले में पिचानवे, पिचानवे विश्वविद्यालय संस्थान चाइना के इसमें शामिल हैं, जापान के 117 शामिल हैं जो कि सर्वाधिक हैं, और भारत जो है इसमें शामिल विश्वविद्यालयों की संख्या के आधार पर तीसरे स्थान पर है। तो पहले स्थान पर आपको याद रखना है कि जापान के सबसे ज्यादा हैं, भारत तीसरे स्थान पर है, और भारत के कितने संस्थान हैं? 75 संस्थान जो है वो इसमें शामिल हैं। अब टॉप नंबर किसका है इसमें, ठीक है, सबसे अच्छी रैंकिंग किसको मिली है? तो स्टार्टिंग के जो दो हैं, पहला और दूसरा रैंक, वो चाइना के यूनिवर्सिटीज को ही मिला है। पहले स्थान पर चाइना का सिंघुआ यूनिवर्सिटी है, दूसरे स्थान पर चाइना का पेकिंग यूनिवर्सिटी है। इनको पहला दूसरा स्थान मिला है। तीसरे स्थान पर नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, इसको तीसरा स्थान मिला है। टॉप हंड्रेड जो शिक्षण संस्थान है, भारत के कुल चार शिक्षण संस्थानों को टॉप हंड्रेड में शामिल किया गया है, ठीक है। अब यहां से भैया भारत के जो शिक्षण संस्थान है इस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में, उसमें सबसे अच्छी रैंकिंग किसकी है? तो आईआईएससी बेंगलोर की, Indian Institute of Science Bangalore. ये ओवरऑल रैंकिंग में 48 नंबर पर है और भारत के शिक्षण संस्थानों में पहले स्थान पर है भारतीय विज्ञान संस्थान। इसके बाद में आता है आपकी cost of living city ranking 2023, ये मर्सर के द्वारा जारी की जाती है, ठीक है, मर्सर के द्वारा इसको जारी किया जाता है। इसमें 227 शहरों को शामिल किया गया है।
और बेस सिटी किसको माना गया है, मतलब किसके आधार पर शहरों की जो मतलब शहरों में रहने के लिए क्या कॉस्ट पड़ती है, कौन सा शहर महंगा है, कौन सा शहर सस्ता है, इसके लिए आधार शहर के रूप में न्यूयॉर्क शहर का चयन किया गया है। न्यूयॉर्क शहर की कीमतों के आधार पर ही सारे जो शहर जो इसमें शामिल किए गए हैं उनको रैंकिंग प्रदान की गई है। तो इसके अनुसार ये बताया गया है कि हांगकांग जो है वो विश्व में रहने के लिए सबसे महंगा शहर है, रैंक वन है हांगकांग, ठीक है। हांगकांग जो है कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स के आधार पर पहले स्थान पर है महंगाई वाले शहर में। और टॉप टेन जो सबसे महंगे शहर हैं उसमें मात्र दो शहर जो हैं वो एशिया के हैं, एक हांगकांग है, दूसरा आपका सिंगापुर है। और दो सबसे सस्ते शहरों की बात की जाए तो वो भी एशिया में है, कराची और इस्लामाबाद दोनों पाकिस्तान से हैं। दो सौ छब्बीसवीं और दो सौ सत्ताईसवीं इनकी रैंकिंग है। टोटल कितने शहर इसमें शामिल किए गए? दो सौ सत्ताईस शहर शामिल किए गए, जिसमें से अंतिम दोनों स्थानों पर पाकिस्तान के शहर हैं, कराची और इस्लामाबाद। भारतीय शहरों के बारे में बात करते हैं तो सर इसमें भारत के कितने शहरों को रैंक प्रदान किया गया? भारत के सात शहरों को रैंक इसमें प्रदान किया गया कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स में। अब इसमें देखेंगे सबसे अच्छी रैंकिंग जो है मिली है। सबसे अच्छी रैंकिंग का मेरा कहने का मतलब ये है कि इस रैंकिंग में जो सबसे महंगा शहर बताया गया है भारत का रहने के लिए वो मुंबई में है, ठीक है, वो मुंबई है। और उसके बाद में दूसरा जो स्थान है वो नई दिल्ली का है। तो मुंबई ओवरऑल रैंकिंग में 147, नई दिल्ली ओवरऑल रैंकिंग में 169। सारे याद करने की जरूरत नहीं है, छोड़ देना, ठीक है, सारे याद रखने की जरूरत नहीं है। कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स के अनुसार भारत का कौन सा शहर सबसे महंगा है रहने के मामले में? मुंबई है, दूसरे स्थान पर नई दिल्ली है। और टॉप जो दो कंट्री हैं जो सबसे महंगे शहर हैं वो एशिया के ही हैं, ठीक है, हांगकांग और सिंगापुर। और सबसे सस्ते शहर भी एशिया के हैं, कराची और इस्लामाबाद। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से आपको समझ आ रही होंगी। आगे बढ़ते हैं, world wide cost of living 2023 के बारे में बात करते हैं। 23 नवंबर 2023 को ई आई यू, ई आई यू द्वारा, ठीक है, ई आई यू द्वारा world wide cost of living 2023 नामक एक रिपोर्ट जारी की गई। और इस रिपोर्ट के अनुसार सिंगापुर और ज्यूरिख स्विट्जरलैंड, ठीक है, ये रहने के लिए विश्व के सबसे महंगे शहर हैं। और दमिश्क का और सीरिया का जो दमिश्क शहर है वो विश्व का सबसे सस्ता शहर जो है इस world wide cost of living 2023 के अनुसार घोषित किया गया है। आगे देखते हैं, विश्व में रहने के लिए शीर्ष 10 सस्ते शहरों में दो भारतीय शहरों को शामिल किया गया है, जिसमें चेन्नई का स्थान है एक सौ तिरसठवां और अहमदाबाद का स्थान है एक सौ छियासठवां। इसके बाद में ग्लोबल लिवेबिलिटी सूचकांक 2023 की बात करते हैं। ये भी ई आई यू के द्वारा जारी किया जाता है। ई आई यू मतलब इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, इसके द्वारा जो है ग्लोबल लिवेबिलिटी सूचकांक जारी किया जाता है। और इस सूचकांक में ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, ठीक है, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना जो है इसको लगातार दूसरे साल पहला स्थान मिला है।
लिवेबिलिटी इंडेक्स की बात कर रहे हैं, पहले स्थान पर वियना है, कोपेनहेगन और मेलबर्न को दूसरा तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है, जो कि याद करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। और अंतिम स्थान पर सीरिया की राजधानी दमिश्क है, इसको वन सेवेंटी थर्ड रैंक मिली है। ठीक है, तो याद क्या क्या करना है लिवेबिलिटी इंडेक्स में? सबसे पहले स्थान पर वियना, अंतिम स्थान पर दमिश्क। ठीक है, पहले स्थान पर वियना शहर है और अंतिम स्थान पर दमिश्क है। भारतीय शहरों की अगर बात करें तो सूचकांक में टोटल पांच भारतीय शहरों को शामिल किया गया है और पांच भारतीय शहरों में नई दिल्ली 141वें और मुंबई भी 141, संयुक्त रूप से नई दिल्ली और मुंबई जो है 141वीं रैंक है इनकी ग्लोबली देखा जाए तो। ठीक है, वर्ल्ड जेंडर गैप रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं, लैंगिक अंतराल रिपोर्ट, ये इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा देखिएगा। पहली बार जो है इसको 2006 में जारी किया गया था और जेंडर गैप रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे इसको, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जो है इसको जारी किया जाता है। 20 जून 2023 को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा सत्रहवीं वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2023 को जारी किया गया। इसके आंकड़े थोड़े से ठीक तरीके से पढ़िएगा, एक दो बार पढ़िएगा इनको, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना बन सकती है। तो पहला पॉइंट आता है याद रखने वाला कि ये वर्ल्ड जेंडर गैप रिपोर्ट है, ये कितने डायमेंशंस के आधार पर लैंगिक अंतराल का अध्ययन प्रस्तुत करती है। तो चार डायमेंशंस हैं इसके। जेंडर गैप मतलब समझ रहे हैं महिला पुरुष, ठीक है, उनके बीच में किन किन क्षेत्रों को लेकर के या किन किन क्षेत्रों में उनकी सहभागिता को लेकर के ये रिपोर्ट तैयार की जाती है। तो आर्थिक भागीदारी और अवसर यानी economic participation and opportunity, educational attainment शिक्षा की प्राप्ति के मामले में जेंडर जो गैप है वो कितना है, स्वास्थ्य और उत्तरजीविता हेल्थ एंड सर्वाइवल, और इसके अलावा पॉलिटिकल एम्पावरमेंट राजनीतिक सशक्तिकरण। ये चार इसके डायमेंशन हैं। इनके आधार पर जेंडर गैप रिपोर्ट में जो महिला पुरुष हैं देशों के आधार पर उनका तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। 146 देशों को इसमें शामिल किया गया है और पूरे विश्व का जो जेंडर गैप स्कोर है, लैंगिक अंतराल स्कोर है, वो कितना है, 68.4 है। ठीक है, ये पूरे विश्व का है, पूरे विश्व का जो लैंगिक अंतराल स्कोर है वो 68.4 है। कोई भी देश पूर्ण लैंगिक समानता यानी फुल जेंडर पैरिटी को प्राप्त नहीं कर सका है। हालांकि सूचकांक में 9 देश ऐसे हैं जिन्होंने 80% तक लैंगिक अंतराल को समाप्त करने में सफलता प्राप्त की है। ठीक है, 9 देश जिन्होंने सबसे शीर्ष या मतलब कह सकते हैं बढ़िया प्रदर्शन किया है महिला पुरुष में, जो एक तरह से कह सकते हैं भेद किया जाता है, एक तरीके से उनके उनको समान अवसर नहीं दिए जाते हैं, जो चार डायमेंशंस हैं उनके आधार पर हम बात कर रहे हैं। तो इसमें जो सबसे बेटर परफॉर्मेंस किया है वो Iceland, Norway, Finland, New Zealand, Sweden, Germany, Nicaragua, Namibia, Lithuania. नाम याद नहीं करने, रटना नहीं, नंबर याद रखना। नौ देश, नौ देशों ने 80% तक लैंगिक जो अंतराल है, जेंडर गैप है, उसको समाप्त करने में सफलता प्राप्त की है।
और इन देशों में से सबसे ज़्यादा जो जेंडर गैप समाप्त किया है वो किया है आइसलैंड ने। 91.2% तक इसने जो जेंडर गैप था उसको समाप्त किया है। दूसरे स्थान पर नॉर्वे ने 87.9, तीसरे स्थान पर फिनलैंड ने 86.3। नाम याद रखना आइसलैंड, ठीक है। इसने इक्यानवे दशमलव दो प्रतिशत तक जो जेंडर गैप है उसको समाप्त कर दिया है। नौ देशों ने 80 प्रतिशत तक जेंडर गैप को समाप्त करने में सफलता हासिल की है। सबसे खराब प्रदर्शन किसका रहा है? आपको पता ही है महिलाओं पर सबसे ज्यादा पाबंदी किस देश में लगाई जाती है? अफगानिस्तान, ठीक है। ना तो उनको एजुकेशन दी जाती है, ना उनको, मतलब उनको सिर्फ पर्दे में ही रहना है एक तरह से। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है उनके लिए समस्याएं हैं महिलाओं के लिए। तो 146 रैंक मिली है अफगानिस्तान को, इसमें सबसे खराब प्रदर्शन किया है जेंडर इक्वालिटी के मामले में। भारत ने अब तक कितने जेंडर गैप को समाप्त कर दिया है? तो sixty sixty four point three percent जो जेंडर गैप है भारत ने उसको समाप्त करने में सफलता हासिल की है। और भारत पिछले एडिशन की तुलना में आठ आठ जो स्थान है उनका सुधार किया उसने। 2023 में जो है भारत की रैंकिंग हो गई 127वीं, जो कि आज भी बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है। 127 रैंक जो है वो बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है, लेकिन जो है कि साल दर साल इसमें सुधार हो रहा है, ठीक है। क्योंकि 2022 की बात करें तो भारत की रैंकिंग 135वीं थी, अभी इसमें सुधार हुआ है थोड़ा सा, 127वें स्थान पर पहुंचा। अब इसके बाद में बात करते हैं आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग 2023 के बारे में। भारत की रैंकिंग आईएमडी वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव जो रैंकिंग है उसमें 40वीं है, ठीक है, 40वां स्थान है भारत का। 20 जून 2023 को विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता रैंकिंग वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग में जो है भारत को 40वीं रैंक मिली है। और इसको किसके द्वारा संकलित किया जाता है? इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट यानी आईएमडी के स्विट्जरलैंड स्थित विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता केंद्र के द्वारा इस रिपोर्ट का संकलन किया जाता है, ठीक है। अब इसके आंकड़े यहाँ पे देखते हैं क्या क्या जरूरी चीजें हैं जो हमको याद रखनी है। तो वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस जो इंडेक्स है या रिपोर्ट है, इसमें डेनमार्क जो है सबसे बेहतर देश है, इसने 100 स्कोर किया है। अंतिम देशों की बात करेंगे तो लास्ट वाला कंट्री आपका वेनेजुएला है, भारत की रैंकिंग 40वीं है, ठीक है। एशिया पैसिफिक के जो 14 देश हैं उसमें भारत की रैंकिंग 12वीं है। सीरिया जो है अरब लीग में दोबारा से शामिल हो गया है, सीरिया अरब लीग में दोबारा से शामिल हो गया है। मई 2023 को अरब लीग ने सीरिया को पुनः संगठन में शामिल कर लिया है। सीरिया को इस संगठन में लगभग 12 साल के बाद में शामिल किया गया है। 2011 में जो है इसको निलंबित कर दिया गया था अरब लीग से, सीरिया को अरब लीग से 2011 में सस्पेंड कर दिया गया था। तो 12 साल के बाद में अब 2023 में इसको दोबारा से अरब लीग में शामिल किया गया है, ठीक है।
अब थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। अरब लीग क्या है? अरब लीग जिसे लीग ऑफ अरब स्टेट्स के नाम से भी जाना जाता है, ये मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के, यानी मेना, ठीक है, M E N A, Middle East and North Africa के सभी अरब देशों का एक अंतर सरकारी समग्र अरब संगठन है। और 1944 में अलेक्जेंड्रिया प्रोटोकॉल को अपनाने के बाद में 22 मार्च 1945 को मिस्र की राजधानी काहिरा में इसका गठन किया गया। वर्तमान में इसमें कितने देश हैं? 22 अरब देश शामिल हैं। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी इसके बारे में। बत्तीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन जो है ये 19 मई 2023 को सऊदी अरब के जेद्दा में आयोजित हुआ और इस सम्मेलन के दौरान जो भी सदस्य देश थे जो इसमें शामिल हुए थे उन्होंने जेद्दा घोषणा पत्र को भी स्वीकार किया और 2011 में अरब लीग से निलंबित होने के बाद में 2023 में पहली बार सीरिया ने इस सम्मेलन में हिस्सा लिया है। ठीक है, ऑपरेशन करुणा, ये क्वेश्चन छप सकता है आपके पेपर में, याद रखिएगा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑपरेशन करुणा 18 मई 2023 को भारत ने म्यांमार के लोगों के लिए आपदा सहायता प्रदान करने के लिए ऑपरेशन करुणा को स्टार्ट किया। ठीक है, ऑपरेशन करुणा क्यों स्टार्ट किया गया? क्योंकि यहाँ पर मोचा चक्रवात आया और मोचा चक्रवात ने कुछ विपरीत परिस्थितियां पैदा की और आपदा की स्थिति यहाँ पे उत्पन्न हो गई और इस आपदा की स्थिति में कुछ राहत सामग्री या सहायता प्रदान करने के लिए जो है ये जो ऑपरेशन है करुणा, ये स्टार्ट किया गया। इस अभियान के अंतर्गत भारतीय नौसेना के तीन पोत, जिनके नाम है आईएनएस शिवालिक, आईएनएस कमोर्ता, आईएनएस सावित्री, ये पहला जो दस्ता गया था वहां पर सहायक सहायता प्रदान करने के लिए, उसमें ये तीनों पोत शामिल थे। इन पोतों के माध्यम से 40 टन से ज्यादा राहत सामग्री जो है वो म्यांमार भेजी गई थी। और 19 मई 2023 को फिर एक जो दूसरा पोत था वो चिकित्सा आपूर्ति की जो चीजें हैं, एंटीबायोटिक्स हो गए, एंटी इन्फेक्टिव्स हो गए, आई ड्रॉप्स, जल जनित और महामारी संबंधी बीमारियों के लिए उपयोगी जो अलग अलग दवाएं थी उनके साथ में म्यांमार पहुंचा था, वो था आईएनएस घड़ियाल। तो ये इंपॉर्टेंट है, आईएनएस घड़ियाल का नाम भी आपको याद रखना है। ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा बात करते हैं। म्यांमार जो है ये दक्षिण पूर्व एशियाई देश है, साउथ ईस्ट एशिया का कंट्री है, जो कि नॉर्थ इंडिया के साथ में, सॉरी नॉर्थ ईस्ट इंडिया के साथ में, पूर्वोत्तर भारत के साथ में अपना जो लैंड बॉर्डर है वो शेयर करता है। यानी जो पूर्वोत्तर भारत के राज्य हैं, पूर्वोत्तर भारत के चार राज्यों के साथ में म्यांमार जो है अपनी बाउंड्री शेयर करता है। इसके अलावा भारत की जो नेबरहुड फर्स्ट और ई एक्ट ईस्ट नीति जो है उसके इंटरसेक्शन पर एकमात्र देश होने के कारण यह हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत की क्षेत्रीय कूट, कूटनीति के मामले में एक मूल तत्व के रूप में काम करता है। तो यहाँ से आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कि देखिए म्यांमार जो है वो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है और ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया के कितने राज्यों के साथ में बाउंड्री शेयर करता है, चार राज्यों के साथ में बाउंड्री शेयर करता है। उन चार राज्यों का नाम आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया के कौन से स्टेट के साथ में म्यांमार की सबसे ज्यादा लंबी बाउंड्री है, वो मैंने नीचे लिख रखा है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। ठीक है, भारत म्यांमार सीमा जो है जो है भूमि सीमा की बात करें तो इसकी लंबाई लगभग 1643 किलोमीटर के आसपास है। भारत के चार राज्य जो है वो म्यांमार से बाउंड्री शेयर करते हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ठीक है। अनामामी, इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं, अरनामामी, ठीक है। ए आर ये हो गया आपका अरुणाचल, एन ए मतलब आपका नागालैंड हो गया, एम ए मणिपुर और एम आई मिजोरम। अरनामामी, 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 इस तरीके से तीन चार बार बोलेंगे याद हो जाएगा। अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, इसमें सबसे ज्यादा बाउंड्री किस स्टेट की लगती है म्यांमार के साथ में? अरुणाचल प्रदेश की लगती है, लगभग 520 किलोमीटर के आसपास, ठीक है। भारत से सटा एकमात्र आसियान देश है म्यांमार। आसियान का तो आपको पता ही होगा, आसियान संगठन के बारे में आप जानते ही होंगे। तो जो म्यांमार है वो भारत से सटा हुआ एकमात्र आसियान कंट्री है और इसको दक्षिण पूर्वी एशिया के प्रवेश द्वार के रूप में भी जाना जाता है। भारत द्वारा सागर विजन के तहत, भारत द्वारा सागर विजन के तहत म्यांमार में सितवे बंदरगाह का विकास भी किया गया है। सितवे बंदरगाह का विकास किया गया क्योंकि भारत से पहले चाइना ने भी यहाँ पर एक बंदरगाह का विकास किया, तो कहीं ना कहीं उसको कंट्रोल करने के लिए उसके प्रत्युत्तर के रूप में भारत ने भी जो है म्यांमार के साथ में जो है एक सितवे बंदरगाह का विकास किया है। कैपिटल इसकी जो है वो है नेपिडो, ठीक है। नेपिडो इसकी जो है कैपिटल है म्यांमार की, मुद्रा इसकी क्यात है और म्यांमार से जुड़ी हुई एक संधि है, अगर हिस्ट्री में आप थोड़ा सा जाएंगे, यांडबू की संधि, ठीक है। पहला एंग्लो बर्मा युद्ध जो हुआ था उसकी समाप्ति यांडबू की संधि के द्वारा हुई थी। फरवरी 1826 में ये संधि हुई थी और किस किस ने इस पर हस्ताक्षर किए थे? अंग्रेजों की तरफ से, अंग्रेजों की तरफ से करे थे जनरल कैम्पबेल ने, और म्यांमार का जो गवर्नर था उस टाइम पर वो लेंगेंग महाबिन, ठीक है, लेंगेंग महाबिन और अंग्रेजों की तरफ से जनरल कैम्पबेल, इन दोनों के द्वारा यांडबू की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे फरवरी 1826 में। ये चीजें आपको यहाँ से याद रखनी है। इसके बाद में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में बात करते हैं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 के देखा जाए तो भारत की रैंकिंग 161वीं है और भारत की प्रेस की रैंकिंग कितनी बढ़िया होनी चाहिए इसके बारे में आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। अभी आप हालिया घटनाक्रम आप समझ ही रहे हैं, इधर से यूपी पुलिस का पेपर एक तरह से कह सकते हैं कि वो शब्द यूज़ करते हैं ना, वो थोक के भाव में, थोक के भाव में जो है सौ रुपये, पचास रुपये, डेढ़ सौ रुपये में यूपी पुलिस का पेपर जो है टेलीग्राम चैनलों पर उड़ते हुए फिर रहा था, या आप आर ओ ए आर ओ का एग्ज़ाम देने गए होंगे, वो उसका पेपर भी जो है बच्चे निकले पेपर देने के बाद में और उनको पता चला कि हम पेपर दे के आए हैं और पेपर सात आठ बजे से ही बाहर व्हाट्सएप पर जो है विचरण कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें मीडिया को दिखती नहीं है। देखिए, मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ माना जाता है। एक समय था जब मीडिया का काम क्या था कि बड़े बड़े घोटाले, अगर आप थोड़ा सा नाइन्टीज़ के टाइम में जाएंगे, बहुत सारी मूवीज़ वेब सीरीज भी आपको मिल जाएंगी। नाइन्टीज़ और उससे पहले का जो टाइम था, थोड़ा सा एट्टीज़ नाइन्टीज़ का टाइम था, तो उस टाइम पर पत्रकारिता की भूमिका ये हुआ करती थी कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नहीं खोल पाती थी, जिन खुलासों को नहीं कर पाती थी, जिन घोटालों के बारे में जानकारी नहीं बाहर निकाल पाती थी, उनको सिर्फ पत्रकारों ने जो है एक ऑपरेशन चला करके ख़त्म कर दिया था। ठीक है, बहुत सारे घोटाले जो है केवल आ, कह सकते हैं पत्रकारिता के द्वारा ही बाहर आए थे, लोगों के सामने आए थे। आज का समय ये है कि पत्रकारिता बिल्कुल निकृष्ट स्तर पर पहुंच गई है और ये रैंकिंग उसका स्पष्ट रूप से प्रमाण है जो आपको दिख रही है। एक सौ इकसठवीं, एक सौ अस्सी देशों में, एक सौ अस्सी देशों में भारत के पत्रकारों की और भारत की जो प्रेस स्वतंत्रता है उसकी स्थिति एक सौ इकसठवीं है। अब यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हैं। अभी जो पेपर आउट हो रहे हैं पत्रकारों को दिख नहीं रहा है। जब मामला बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है तब जा करके कहीं ना कहीं इन्होंने उसका संज्ञान लेना स्टार्ट किया है। नहीं तो यूपी पुलिस के पेपर में बस वो ये दिखा रहे थे कि सब एडमिट कार्ड पर सनी लियोनी का फोटो आ गया, वो इंपॉर्टेंट था, लेकिन पेपर घूम रहा है दो दिन पहले से, वो उनको नहीं दिखा। तो ये स्थितियां यही चीज़ें बयां करती हैं। ठीक है, तीन मई 2023 को विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक के इक्कीसवें संस्करण को जारी किया गया। 2023 के सूचकांक में नॉर्वे जो है, नॉर्वे, ठीक है, नॉर्वे लगातार सातवीं बार पहले स्थान पर आया है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में। उत्तर कोरिया, इसके बारे में आप सभी जानते ही होंगे क्योंकि यहाँ तो बिल्कुल प्रेस को घुसने की भी, एंटर करने की भी आज़ादी नहीं है। किम जोंग ही प्रेस है, वही सब कुछ है, तो इस वजह से ये सबसे लास्ट स्थान पर है। यहाँ पर कोई पत्रकारिता का मामला ही नहीं है। एक सौ अस्सीवें स्थान पर है, अंतिम स्थान पर है। भारत का स्थान आपको पता है एक सौ इकसठवां है। दो हज़ार बाईस में जो भारत का स्थान था एक सौ पचासवां था, और स्थिति बेकार हो जा रही है। और ये बेकार ही होएगी क्योंकि पत्रकारिता का मतलब होता है, पत्रकारिता का मतलब होता है जो छुपी हुई बातें हैं उनको बाहर निकालना, और यहाँ पर पत्रकारिता का मतलब क्या हो रहा है कि जो बाहर आई हुई बातें हैं उनको छुपा देना। बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है भारत की जो प्रेस है, भारत की जो पत्रकारिता है। तो ये कुछ अलग-अलग संकेतक हैं, उनके आधार पर जो है भारत की स्थिति दे रखी है प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में, जैसे राजनीतिक मामले में, और यहाँ से आर्थिक मामले में, सामाजिक सांस्कृतिक मामले में, विधिक मामले में, सुरक्षा के मामले में, ठीक है। तो इसमें अलग-अलग सेपरेटली रैंकिंग को यहाँ पे दिखाया गया है। तो यहाँ से देखिए आज की मतलब जो आपकी प्रेस है वो आपको पता ही है काफ़ी पॉलिटिकल है, ठीक है। मतलब पत्रकार वही बोलता है जो नेता उससे बुलवाते हैं। तो राजनीतिक मामले में एक सौ उनहत्तरवीं रैंक है, ये यहाँ से आपको बता रही है, स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही होगी। वैश्विक दासता सूचकांक 2023 की बात करते हैं, भारत की जो स्थिति है वो छठवीं है, मतलब यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर है, मतलब दासों की संख्या भी भारत में ज़्यादा है। रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में पूरे वर्ल्ड में 50 मिलियन लोग जो थे वो आधुनिक दासता, मॉडर्न स्लेवरी की स्थिति में थे। तो ये जो दासता सूचकांक है वो किसके द्वारा जारी किया गया है? वॉक फ्री फाउंडेशन नामक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको जारी किया गया है। इस रिपोर्ट के अनुसार ऐसे तीन देश जिसमें आधुनिक दासता में निवासित लोगों की अनुमानित संख्या सबसे ज्यादा है, तो उसमें भारत सबसे ज्यादा है, नंबर्स के मामले में बात कर रहे हैं हम, ठीक है।
मतलब जो आधुनिक दासता में लोग जी रहे, दासता का मतलब यही नहीं है, मतलब दासता का मतलब आप इस तरीके से मत लीजिएगा कि आपके हाथ पैरों में बेड़ियां बांध दी हैं, आपको कमरे में बंद कर दिया है और आप फेंक करके प्लेट पे खाना आपको दिया जा रहा है, यही दासता थोड़ी होती है। वह वह स्थिति भी दासता की कैटेगरी में आती है जब आप अपनी बात न कह पाए, या आप अपनी बात कहना चाहते हैं, या आप अपने अधिकारों के लिए लड़ना चाहते हैं, लेकिन आपका सिस्टम ऐसा है जो आपको बोलने की आज़ादी नहीं देता है, आपको अपने विचारों को प्रकट करने की स्वतंत्रता नहीं दी जा रही है, आपको कहीं ना कहीं आपकी जो भावनाएं हैं, आपकी जो अधिकार हैं, उनको कहीं ना कहीं सप्रेस किया जा रहा है, कुचला जा रहा है। तो ये भी दासता की कैटेगरी में ही चीज़ें आती हैं। तो यही ऐसी ही चीज़ें हैं, आप इसको उस तरीके से मत लीजिएगा कि आपके पैरों में जंजीरें बांध दी हैं, आपको दास बना दिया गया है, ठीक है। तो 11 मिलियन लोग भारत में, 11 मिलियन लोग भारत में जो है आधुनिक दासता की कैटेगरी में, नंबर्स में सबसे ज़्यादा है भारत में दासता की स्थिति। दूसरे स्थान पर चाइना 5.8 मिलियन, तीसरे स्थान पर उत्तर कोरिया 2.7 मिलियन। वैसे यहाँ पर ये देश जो हैं जैसे चाइना और भारत को तो अगर छोड़ दिया, जैसे उत्तर कोरिया है या और भी कई कंट्री हैं, तो ये बगैर रैंकिंग के आधार पर निकाला जाए तो ये भारत से ऊपर निकल जाएंगे, क्योंकि भारत में पॉपुलेशन ज़्यादा है तो नंबर भी ज़्यादा होगा, है ना। जैसे उत्तर कोरिया है तो बहुत छोटा सा कंट्री है, इसमें उतनी ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है, तो अगर रैंकिंग के हिसाब से देखेंगे तो उत्तर कोरिया भी भारत से ऊपर निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ तो लगभग सब लोग दास हैं, क्योंकि उसकी मतलब उसका जो वहाँ का जो तानाशाह शासक है उसकी मर्जी के बिना कुछ कोई कुछ कर ही नहीं सकता, ठीक है। वो अपनी मर्जी से किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं ले सकते, फेसबुक नहीं चला सकते, व्हाट्सएप नहीं चला सकते, ये सारी चीज़ें तो ये दास्ते की स्टडी में तो हैं। जब आप अपने मन से कोई काम नहीं कर पा रहे हैं तो आप दास्ता की कैटेगरी में हैं। तो वैश्विक दासता सूचकांक 2023 में 160 देशों की सूची में उत्तर कोरिया शीर्ष स्थान पर है, ठीक है। नंबर्स का यहाँ पे बात कर रहे थे, इस वजह से वो तीसरे स्थान पर पहुंच गया था। ओवरऑल देखेंगे तो उत्तर कोरिया शीर्ष स्थान पर है, ठीक है। सूचकांक में स्विट्जरलैंड अंतिम स्थान पर है। अंतिम स्थान पर होने का मतलब क्या है कि इसकी स्थिति सबसे बेहतर है स्विट्जरलैंड की, ठीक है। भारत की रैंकिंग छठवीं है। तो पहले स्थान पर याद रखेंगे उत्तर कोरिया, भारत की रैंकिंग छठवीं है और सबसे बेहतर कंडीशन में स्विट्जरलैंड है। विश्व के 10 सबसे व्यस्त हवाई अड्डे, ठीक है। तो 5 अप्रैल 2023 को एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल वर्ल्ड ने 2022 के लिए विश्व के 10 सबसे बिजी जो एयरपोर्ट है उनकी सूची जारी की है। तो उनको यहाँ से देखते हैं। तो टोटल जितने भी यात्री आवागमन करते हैं, आते जाते हैं, उनके मामले में यूएस का अटलांटा जीए जो हवाई अड्डा है वो पहले स्थान पर है, कुल यात्री आवागमन। इसके अलावा कुल विमान आवागमन के मामले में भी यूएसए का अटलांटा जीए हवाई अड्डा जो है वो पहले स्थान पर है, याद रखेंगे दोनों मामले में। और भारत का जो दिल्ली का जो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वो नौवें स्थान पर रहा है, ठीक है, कुल यात्री आवागमन में। अंतर्राष्ट्रीय यात्री आवागमन के मामले में यूएई का दुबई हवाई अड्डा, इंटरनेशनल यहाँ पर पैसेंजर्स की बात हो रही है, तो यूएई का दुबई हवाई अड्डा। आजकल जिसके पास में जेब में पैसा है वो दुबई भागता है, आपको पता ही है, इस तरीके से याद कर लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय यात्री आवागमन में यूए का दुबई हवाई अड्डा। कार्गो यानी माल वगैरह जो होता है, सामान वगैरह, कार्गो यातायात के मामले में हांगकांग हवाई अड्डा जो है वो सबसे पहले स्थान पर है। विमान आवागमन, एयरक्राफ्ट मूवमेंट मैंने आपको बताया था, कुल यात्री आवागमन के मामले में भी और विमान आवागमन के मामले में भी, दोनों में ही यूएसए का अटलांटा जीए हवाई अड्डा जो है वो पहले स्थान पर है। इसके बाद में आती है आपकी वैश्विक विद्युत समीक्षा रिपोर्ट 2023। रिपोर्ट का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? एक स्वतंत्र थिंक टैंक जिसका नाम है एम्बर, एम्बर के द्वारा वैश्विक विद्युत समीक्षा रिपोर्ट का जो है प्रकाशन किया जाता है। चौथा संस्करण है इस रिपोर्ट का और इस रिपोर्ट में अठहत्तर देशों के विद्युत संबंधी आंकड़ों का विश्लेषण किया गया है। तो ये जो रिपोर्ट है पूरी, ये तीन क्षेत्रों पर अध्ययन करती है। कौन कौन से हैं? किसी भी कंट्री में जो विद्युत उत्पादन होता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है, वो किस तरीके का है पूरे विश्व के संदर्भ में। वैश्विक विद्युत उत्पादन के मामले में कोई भी कंट्री की कंडीशन किस तरीके की है, वैश्विक विद्युत की डिमांड कितनी है, उस आधार पर किसी भी देश की कंडीशन कितनी है, और वैश्विक ऊर्जा क्षेत्र का उत्सर्जन, ग्लोबल पावर सेक्टर एमिशंस, इसमें किसी भी देश की स्थिति जो है वो किस तरीके। तो ये तीन क्षेत्र हैं, इन पर अध्ययन करते हुए इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। तो वैश्विक विद्युत उत्पादन में अभी भी ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है जो मैं आपको बताने वाला हूं, देखिएगा इसको। वैश्विक विद्युत उत्पादन और पूरे विश्व में जितना भी इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होता है उसमें सबसे ज्यादा पार्ट किसका है, मतलब किस टाइप से एनर्जी जो है वो जनरेट करी जा रही है, तो जीवाश्म ईंधन के द्वारा सबसे ज्यादा जो है कंट्रीब्यूशन है। कुल विद्युत उत्पादन 2022 में जितना हुआ उसका इकसठ प्रतिशत कंट्रीब्यूशन जो है उसमें जीवाश्म ईंधनों का है। ठीक है, तो पहली चीज आपको ये पता चल कि भाई विद्युत कई तरीके से बनाई जाती है। ठीक है, जल विद्युत होती है, जीवाश्म ईंधन के द्वारा बनाई जाती है, परमाणु जो ऊर्जा होती है आपकी, एटॉमिक एनर्जी होती है, उसके द्वारा भी विद्युत का प्रोडक्शन किया जाता है। तो इन सभी मामलों में सबसे ज्यादा पूरे विश्व में जो विद्युत का प्रोडक्शन किया जाता है उसमें सबसे ज्यादा पार्ट किसका है? जीवाश्म ईंधन द्वारा जो ऊर्जा है उसका पार्ट सबसे ज्यादा है 61%। अब इसमें भी थोड़ा सा अंदर जाएंगे तो आपको पता चलेगा जीवाश्म ईंधन भी कई तरीके के होते हैं। जीवाश्म ईंधन में सबसे ज्यादा विद्युत विद्युत उत्पादन जो है वो किसके द्वारा किया जाता है? कोयला के द्वारा, 36%। ठीक है, जीवाश्म ईंधन सबसे ज्यादा है 61% और जीवाश्म ईंधनों में सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो कोयले का है 36%, जीवाश्म गैस का कंट्रीब्यूशन 22% और जीवाश्म अन्य जो बचे कुछ जीवाश्म स्रोत होंगे उनका थर्टी सॉरी थ्री परसेंट। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर ये इकसठ परसेंट हो जाता है। स्वच्छ विद्युत उत्पादन में सबसे बड़ा स्रोत जल ऊर्जा है, हाइड्रो जो पावर होती है उसके द्वारा जो उत्पादन किया जाता है उसको अगर देखा जाएगा तो वो स्वच्छ विद्युत उत्पादन के मामले में सबसे बड़ा स्रोत है, मतलब इसका जो कंट्रीब्यूशन है वो 15% है। दूसरा वह सबसे बड़ा स्रोत जो है वो है परमाणु ऊर्जा, ठीक है, जिसका योगदान है 9% के आसपास। तो यहां से देखते हैं नीचे ये डिमांड वाले कुछ कंट्री दे रखे हैं। सबसे ज्यादा विद्युत मांग वाला देश चाइना है। भारत विद्युत मांग के मामले में तीसरे स्थान पर है।
विद्युत क्षेत्र सभी ऊर्जा क्षेत्रों में सबसे बड़ा CO2 उत्सर्जक है, मतलब सबसे ज्यादा जो कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है वो इलेक्ट्रिसिटी वाले सेक्टर से होता है, ठीक है। कुल वैश्विक ऊर्जा संबंधी CO2 उत्सर्जनों के लगभग 40% के लिए उत्तरदायी है। मतलब पूरे विश्व में CO2 का जितना उत्सर्जन होता है उसका अकेले 40% उत्सर्जन जो होता है वो कहाँ से होता है, विद्युत क्षेत्र से होता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने देखा था ऊपर विद्युत की डिमांड सबसे ज्यादा चाइना में, तीसरे स्थान पर भारत है, दूसरे स्थान पर अमेरिका है। अब शीर्ष तीन CO2 उत्सर्जक अर्थव्यवस्थाएं विद्युत क्षेत्र में CO2 का उत्सर्जन सबसे ज्यादा कौन करता है, वो डिमांड थी, इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड सबसे ज्यादा चाइना में, ठीक है। भारत तीसरे स्थान पर, अमेरिका दूसरे स्थान पर। सेम रैंकिंग है CO2 के उत्सर्जन के मामले में, सबसे ज्यादा CO2 उत्सर्जक कंट्री चाइना, दूसरे स्थान पर अमेरिका, तीसरे स्थान पर भारत, याद रखेंगे, ठीक है। अब भारत जो है कितना CO2 उत्सर्जन करता है, ये नंबर अगर थोड़ा सा याद रखें तो ये रख लीजिएगा 1162.3, ठीक है, इसको याद रखिए, इतने मिलियन टन CO2 का उत्सर्जन इंडिया के द्वारा किया जाता है। टाइम हंड्रेड सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्ति 2023, टाइम मैगजीन के द्वारा 2023 में विश्व के 100 सबसे ज्यादा प्रभावशाली व्यक्तियों की वार्षिक सूची जारी की गई है। 20वां संस्करण है इसका। तो अलग-अलग कैटेगरी में अलग-अलग प्रभावशाली व्यक्तियों के नाम इसमें दे रखे हैं। वैसे एक कैटेगरी में बहुत सारे व्यक्ति हो सकते हैं, लेकिन सभी के नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बुक में ही उन्होंने ऑलरेडी ऐसे व्यक्तियों के नाम दे रखे हैं जो कि मतलब थोड़े से प्रतिष्ठित हैं और जिनके नाम अक्सर करके चर्चाओं में रहते हैं। तो आर्टिस्ट कैटेगरी में, कलाकार श्रेणी में मैक्सिकन अमेरिकी अभिनेत्री सलमा हायक और अमेरिकी अभिनेत्री ड्रू बैरीमोर, ठीक है, ये दोनों जो है कलाकार श्रेणी में जो है सौ प्रतिष्ठित व्यक्तियों की सूची में हैं। तो टोटल कलाकार श्रेणी में 19 लोग शामिल हैं, जिसमें से दो के नाम यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं। इनोवेटर्स की श्रेणी में किलियन एम्बापे फ्रांस के फुटबॉलर हैं और ईगा स्विटेक ये पोलैंड की टेनिस खिलाड़ी हैं, इनको शामिल किया गया है। असाधारण व्यक्ति यानी टाइटन्स की कैटेगरी में पद्मलक्ष्मी, जो कि भारतीय मूल की अमेरिकी लेखिका हैं, अभिनेत्री हैं, मॉडल हैं, टेलीविजन होस्ट हैं, पद्मलक्ष्मी इनका नाम है। इसके अलावा स्पेसएक्स के संस्थापक एलन मस्क और अर्जेंटीना के फुटबॉलर लियोनल मेसी को इस कैटेगरी में शामिल किया गया है। नेताओं की श्रेणी में 20 लोग शामिल हैं और इनमें से जो प्रमुख नाम हैं उनको आप देख लीजिए। ओलेना जेलेंस्का जो कि यूक्रेन के राष्ट्रपति की पत्नी है, जो बाइडन जो कि अमेरिकी राष्ट्रपति हैं, इसके अलावा बोला अहमद टिनुबू ये नाइजीरिया के राष्ट्रपति हैं, जैनेट एलन अमेरिकी वित्त मंत्री हैं। ये कुछ प्रमुख व्यक्ति जो हैं वो लीडर्स वाली कैटेगरी में शामिल हैं। आइकॉन्स श्रेणी में 15 लोगों को जो है शामिल किया गया है, जिसमें भारत के शाहरुख खान को भी शामिल किया गया है। मार्गदर्शक श्रेणी में, पायनियर श्रेणी में भारतीय फिल्म निर्देशक एस एस राजामौली को शामिल किया गया है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। फिनलैंड जो है नाटो का इकतीसवां सदस्य बना है। फिनलैंड नाटो का इकतीसवां सदस्य बना है। नाटो के बारे में आपको पता ही होगा, बेसिक जानकारी आप जानते हैं। नाटो का full form North Atlantic Treaty Organization है। ये एक राजनीतिक और सैन्य गठबंधन है जिसमें यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के इकतीस देश शामिल हैं।
चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को उत्तरी अटलांटिक संधि पर हस्ताक्षर के साथ में नाटो की आधारशिला रखी गई थी। इस संधि को वॉशिंगटन ट्रीटी के नाम से भी जाना जाता है। तो मुख्य खबर तो यही है कि फिनलैंड जो है वो नाटो का नवीनतम और इकतीसवां सदस्य बन गया है। इससे पहले तीसवां सदस्य कौन बना था? उत्तरी मैसेडोनिया, ठीक है, ये 2020 में जो है तीसवां सदस्य बना था। नाटो का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? ब्रुसेल्स में है, बेल्जियम में। और स्वीडन को भी वाशिंगटन संधि को स्वीकार करने के लिए आमंत्रित किया गया है। फिलहाल ये फैक्ट जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। चार भागीदार देशों ने नाटो की सदस्यता हेतु अपनी आकांक्षा घोषित की है। चार पार्टनर कंट्रीज जिन्होंने नाटो का सदस्य बनने के लिए अपनी इच्छा जाहिर की है, वो चार देश कौन-कौन से हैं? बोस्निया एवं हर्जेगोविना, जॉर्जिया, स्वीडन और यूक्रेन। उत्तरी अटलांटिक संधि ये इंपॉर्टेंट है। उत्तरी अटलांटिक संधि का आर्टिकल 10 जो है उसमें नाटो का सदस्य कौन बनेगा और उससे जुड़े हुए जो प्रावधान हैं वो आर्टिकल 10 में दे रखे हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023, भारत की रैंकिंग 126वीं। खुशी भी नहीं है भारत में यार। रैंकिंग देखते हैं तो पता चलता है पता नहीं हम कहाँ रह रहे हैं, और जो चीज़ें हमें दिखाई देती हैं उसके आधार पर लगता है कि हम ही विश्व गुरु हैं। मतलब यार पता ही नहीं क्या हो रहा है, ठीक है। जितनी भी रैंकिंग देखेंगे, जिन रैंकिंग्स में किसी भी देश की स्थिति बहुत बेहतर होनी चाहिए उसमें हम सबसे नीचे हैं, लेकिन फिर भी हम सबसे आगे हैं, पता नहीं क्यों। वर्ष 2023 में इस रिपोर्ट का ग्यारहवां एडिशन जारी किया गया है। ये रिपोर्ट जो है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट छह कारकों पर आधारित है और ये किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? ये संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा प्रकाशित की जाती है। और ये रिपोर्ट जिन छह कारकों के आधार पर तैयार की गई है, वे छह कारक कौन-कौन से हैं? मतलब प्रसन्नता का जो मापदंड निर्धारित किया गया है वो इन छह कारकों के आधार पर निर्धारित किया गया है। पर कैपिटा जीडीपी, इसके अलावा सोशल सपोर्ट, सामाजिक अवलंबन, स्वस्थ जीवन प्रत्याशा, जीवन में ऑप्शंस चुनने की जो फ्रीडम है, इसके अलावा उदारता और परसेप्शंस ऑफ करप्शन, भ्रष्टाचार बोध, ये छह ऐसे कारक हैं जिसके आधार पर जो है भ्रष्ट, जो आपकी प्रसन्नता है, प्रसन्नता को निर्धारित किया गया है। एक सौ सैंतीस देशों को इसमें रैंक प्रदान की गई है। छठवीं बार फिनलैंड जो है सबसे प्रसिद्ध देशों की सूची में पहले स्थान पर है। फिनलैंड मतलब फन करो, मौज मस्ती लो तो प्रसन्न रहो। छठवीं बार फिनलैंड जो है वो पहले स्थान पर रहा है। दूसरे स्थान पर डेनमार्क, तीसरे स्थान पर आइसलैंड, ठीक है। सबसे कम प्रसन्न देशों की सूची में अंतिम स्थान पर अफगानिस्तान है। भारत जो है 126वें स्थान पर है। अब यहाँ से देखेंगे भारत में अफगानिस्तान में कितना फर्क है बताइए, कोई ज़्यादा फर्क है? नहीं है, ठीक है।
वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 में भारत का 136वां स्थान था, थोड़ा सा इसमें सुधार हुआ, 126वें स्थान पर आ गया है, आ, लेकिन ये जो है उतना सुधार नहीं है जितना होना चाहिए। इसके बाद में आता है आपका लद्दाख और मयूरभंज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं एक्सपेक्टेशन कर सकता हूँ कि ये प्रश्न पूछा जा सकता है। लद्दाख और मयूरभंज टाइम पत्रिका के 50 महानतम स्थानों की सूची में जो है 2023 में इनको शामिल किया गया है, ठीक है। मयूरभंज जो है ये उड़ीसा का एक जिला है जो मुख्यतः विलक्षण बाग और प्राचीन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। और यहाँ से देखते हैं 16 मार्च 2023 को टाइम पत्रिका ने 50 महानतम स्थलों की सूची जारी की है और ये जो है ऐसे स्थल थे जिन्हें 2023 में घूमने के लिए विश्व के सबसे अच्छे स्थानों के रूप में चिन्हित किया गया था। तो इसमें से मयूरभंज उड़ीसा का एक जिला ये भी शामिल है। और यहाँ पर मयूरभंज यानी उड़ीसा में, तो उड़ीसा के ही मयूरभंज जिले में सिमलीपाल राष्ट्रीय पार्क है, 1980 में स्थापित हुआ था। यहाँ पर ब्लैक टाइगर पाए जाते हैं, काले बाघ पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ एशियाई हाथी पाए जाते हैं, बंगाल टाइगर पाए जाते हैं। और मयूरभंज का एक नृत्य है छाऊ नृत्य, इसको यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में भी शामिल किया गया है। दूसरा स्थान जो है वो है आपका लद्दाख, ठीक है। मयूरभंज पहला स्थान, दूसरा स्थान जो इसमें शामिल हुआ है वो लद्दाख है। लद्दाख आपको पता है कि यूनियन टेरिटरी है भारत का, केंद्र शासित प्रदेश है और लद्दाख अपने अल्पाइन भू परिदृश्य और तिब्बती बौद्ध कल्चर के लिए भी बहुत प्रसिद्ध है। हाल ही में भारत का पहला डार्क स्काई अभयारण्य लद्दाख के ही चांगथांग वन्यजीव अभयारण्य के अधिकांश हिस्से में हनले गांव में स्थापित किया गया था, ठीक है। तो ये हो गए आपके स्थानों के नाम। अब क्योंकि नाम आया है, मयूरभंज का नाम आया है, लद्दाख का, तो इससे जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए। उड़ीसा की बात जैसे हम करते हैं तो उड़ीसा में कुछ और भी राष्ट्रीय उद्यान है, जैसे भितरकनिका, ठीक है। भितरकनिका ये कटक में है और ये ओलिव रिडले कछुए के लिए विशेष रूप से जाना जाता है, ठीक है। भितरकनिका मैंग्रोव भी है, तो इसके बारे में आपने पढ़ा होगा, मैं आपको सिर्फ एक आइडिया देता हूँ यहाँ से, ठीक है। टिकरपाड़ा, चिल्का अभ्यारण्य, सुनाबेड़ा, ये जो है उड़ीसा के कुछ राष्ट्रीय उद्यान हैं। नृत्यों की बात करें, छाऊ नृत्य की बात तो हमने वहाँ पे कर ली, इसके अलावा और भी कुछ नृत्य हैं जो उड़ीसा के हैं, जैसे ओडिसी हो गया, गोरीपुआ हो गया, टंडा नाता, संबापुरी, दलखाई, चैती घोड़ा, मेधा नाच, ये कुछ उड़ीसा के नृत्य हैं। अब उसमें क्योंकि उसका नाम आया है कि जो हमारा सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पर ब्लैक टाइगर पाए जाते हैं, ठीक है, बंगाल टाइगर भी वहाँ पे पाए जाते हैं, एशियन हाथी वहाँ पे पाए जाते हैं। तो यहाँ से उससे जुड़ी हुई चीज़ जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर कब आया था 1973 में, ये भी आपको पता होना चाहिए। प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 ये पूछा गया है आरओ में, ठीक है, प्रोजेक्ट एलिफेंट, ठीक है, तो प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992। और जो है सर्वाधिक हाथी अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा हाथी कहाँ पे हैं, तो सबसे ज़्यादा हाथियों की संख्या कर्नाटक में, फिर असम, तीसरे स्थान पर आपका केरला है। और जब हाथियों के बारे में बात हो रही है तो ये भी पता आपको होना चाहिए कि विश्व हाथी दिवस कब मनाया जाता है, 12 अगस्त को मनाया जाता है सर। और 2023 के विश्व हाथी दिवस का जो थीम है वो है अवैध वन्य जीव व्यापार को समाप्त करना, ठीक है। इसके बाद में लद्दाख की थोड़ी बात हुई थी। लद्दाख के समुदायों के नाम आपको पता होना चाहिए। ड्रोकपा, बल्ती और चांगपा समुदाय लद्दाख में पाए जाते हैं। लद्दाख की सीमा की बात करेंगे तो पूर्व में इसकी सीमा तिब्बत के साथ लगती है, दक्षिण में लाहौल और स्पीति के साथ लगती है, पश्चिम में इसकी सीमा जम्मू कश्मीर और बाल्टिस्तान से लगती है। जो लद्दाख है वो तीन देशों से सीमा साझा करता है। वो तीन देश कौन कौन से हैं? पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चाइना। ये भी आप याद रखेंगे क्योंकि बात हुई है तिब्बती बौद्ध संस्कृति की, तो लद्दाख में कुछ प्रसिद्ध बौद्ध मठ हैं जो कि मैंने यहाँ पर उनके नाम लिख रखे हैं। लामायुरु मठ, हेमिस मठ, चेमरे मठ और शी मठ। इसमें से जो हेमिस मठ है ये जो है सबसे भव्य और कह सकते हैं प्रसिद्ध मठ है। और हेमिस मठ जो है लद्दाख में एक त्यौहार मनाया जाता है जून के महीने में प्रतिवर्ष, हेमिस त्यौहार। हेमिस त्यौहार की परमानेंट जगह या जो स्थली है उसकी वो हेमिस मठ ही है, तो ये भी आप यहाँ से याद रखेंगे। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 की बात करते हैं। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में भारत की रैंकिंग तेरहवीं है। और वैश्विक आतंकवाद सूचकांक जो है वो किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये Institute for Economics and Peace के द्वारा जारी किया जाता है। दसवां एडिशन इसका 2023 में 14 मार्च को जारी किया गया है। यह सूचकांक विश्व के एक देशों में आतंकवाद के प्रभाव का अध्ययन और विश्लेषण करता है। और इस सूचकांक के अनुसार ये यहाँ से बताया गया है कि 2021 की तरह ही 2022 में भी जो इस्लामिक स्टेट है, आईएसआईएस है, इस्लामिक स्टेट जो है वो 410 आतंकवादी हमलों के साथ में विश्व का सबसे घातक आतंकी समूह है, डेडिएस्ट आपका टेरर ग्रुप है आईएस, ठीक है। और कुल इकहत्तर देशों को इस सूचकांक में जीरो स्कोर के साथ में आतंकवाद से अप्रभावित देशों की कैटेगरी में रखा गया है। इसमें भारत के पड़ोसी देश जैसे भूटान, चाइना, कुवैत, ठीक है, अब जैसे ओमान हो गया, सिंगापुर, ये ये देश ऐसे देशों की, ऐसे इकहत्तर देशों की सूची में शामिल हैं जिन पर आतंकवाद का कोई प्रभाव नहीं है या आतंकवाद से अप्रभावित हैं, ठीक है। तो नंबर याद रखना है, कुल कितने देशों को आतंकवाद से अप्रभावित देशों की श्रेणी में रखा गया है, इकहत्तर देशों को, या फिर कुल कितने देशों को शून्य स्कोर दिया गया है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में, इकहत्तर देशों को। सबसे ज्यादा प्रभावित कौन है आतंकवाद से? आपको पता है अफगानिस्तान है, ठीक है। दूसरे स्थान पर बुर्किना फासो, तीसरे स्थान पर सोमालिया। पहला याद रख लेना बस। आतंकवाद से प्रभावित ब्रिक्स देशों का स्थान यहाँ से अगर हम देखेंगे तो उसी तरीके से चीजें देखनी है जैसे मैंने पहले ब्रिक्स कंट्रीज के बारे में बताया था। तो इसमें भारत की रैंकिंग, ओवरऑल रैंकिंग तेरहवीं है, ठीक है।
यानी ब्रिक्स देशों में सर्वाधिक आतंकवाद से प्रभावित देश भारत है। उसके बाद में दूसरा स्थान रूस का आता है, तीसरे स्थान पर आपका साउथ अफ्रीका आता है, चौथे स्थान पर ब्राजील आता है, पांचवें स्थान पर चाइना आता है। ठीक है, तो ये याद रखेंगे, ब्रिक्स देशों में सबसे ज्यादा आतंकवाद से प्रभावित देश में कौन सा देश है, तो वो भारत है। और ओवरऑल भारत की रैंकिंग आतंकवाद सूचकांक में तेरहवीं है। अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां 2022, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसमें कुछ डेटा है, ये महत्वपूर्ण हो सकता है आपके लिए, याद रखेंगे। तो सबसे पहली बात तो ये आती है कि जो अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां हैं, ये जो रिपोर्ट है ये किसके द्वारा जारी की जाती है, तो ये सिपरी के द्वारा जारी की जाती है, Stockholm International Peace Research Institute, इसको संक्षेप में सिपरी बोलते हैं, सिपरी के द्वारा इसको जारी किया जाता है। तो यहाँ पर तुलनात्मक रूप से बताया गया है कि 2013 से 17 की जो अवधि थी चार सालों की, और 2018 से 22 की जो अवधि थी चार वर्षों की, उसमें कितना अंतर आया है शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियों में। तो यहाँ से देखेंगे 2018 से 22 की अवधि में, क्योंकि रिपोर्ट 2022 में आई है, 2018 से 22 का डाटा ये प्रस्तुत करती है। 2018 से 22 की इस अवधि में 2013 से 17 की तुलना में 5.1% की कमी दर्ज की गई है अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण की प्रक्रिया में। ठीक है, 2018 से 22 की अवधि में विश्व के पांच सबसे बड़े हथियार निर्यातक, आर्म एक्सपोर्टर्स जो बेचने वाले देश थे, उसमें सबसे पहले स्थान पर यूएसए था, फिर रूस था, फ्रांस था, चीन था, जर्मनी था। ये पांच देश ऐसे देश हैं जो सबसे ज्यादा हथियार बेचते हैं, निर्यात करते हैं। और पूरे विश्व में कुल जितना भी निर्यात होता है हथियारों का, ये बताया गया है रिपोर्ट में कि 2018 से 22 की अवधि में इन चार सालों में इन पांच देशों ने पूरे विश्व के कुल हथियार निर्यात का छिहत्तर प्रतिशत जो है वो इसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल थे। अब ये तो हो गई निर्यातकों की बात। सबसे ज़्यादा हथियार खरीदने मामले में कौन से देश शीर्ष पर हैं, तो भारत सबसे अग्रणी है आर्म्स इंपोर्टर्स में, दूसरे स्थान पर सऊदी अरब है, फिर कतर, ऑस्ट्रेलिया और चीन है। तो सबसे ज़्यादा बेचने वाला, हथियार बेचने वाला कंट्री यूएसए, सबसे ज़्यादा खरीदने वाला कंट्री भारत। भारत को सबसे ज़्यादा हथियार कौन देता है? पैसे अगर देखा जाए तो यूएसए सबसे बड़ा मतलब हथियारों का एक्सपोर्टर है, लेकिन भारत के लिए एक्सपोर्टर जो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है वो रसिया है, याद रखेंगे। ठीक है, तो जैसे हमने देखा था कि कुल पूरे विश्व में हथियारों का जितना निर्यात होता है उसका छिहत्तर प्रतिशत के लिए उत्तरदायी वो पांच देश हैं। कौन कौन से? यूएसए, रूस, फ्रांस, चीन, जर्मनी। और टोटल जितना आयात होता है, खरीदारी होती है, तो कुल आयात का छत्तीस प्रतिशत हिस्सा इन पांच देशों के अंतर्गत आता है। भारत विश्व में शस्त्रों का सबसे बड़ा आयातक है, आप ऊपर पढ़ चुके हैं। और अठारह से बाईस में विगत वर्ष की भांति भारत का सबसे बड़ा हथियार का जो आपूर्तिकर्ता देश है वो रशिया है, मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, और भारत का कुल जितना भी शस्त्र आयात होता है उसमें रूस का जो देख सकते हैं हिस्सा है वो पैंतालीस प्रतिशत है। फोर्टी फाइव परसेंट हथियार अकेले रूस से खरीदता है भारत। इसके बाद में पचानवे ऑस्कर पुरस्कार 2023 की बात करते हैं। अब Academy of Motion Picture Arts and Sciences के द्वारा इनको प्रदान किया जाता है और वर्तमान में इसके अध्यक्ष जो हैं वो अमेरिकी फिल्म निर्माता जैनेट यांग हैं।
Academy of Motion Pictures Arts and Sciences का मुख्यालय बेवर्ली हिल्स कैलिफोर्निया यूएसए में स्थित है। अब यहाँ से जो याद करने वाली चीज़ें हैं वो यहाँ से देखेंगे। 12 मार्च 2023 को डॉल्बी थिएटर लॉस एंजल्स में पिचानवें अकादमी पुरस्कारों के विजेताओं की घोषणा की गई। सबसे ज़्यादा 11 जो नॉमिनेशंस थे, नामांकन थे, वो किस फ़िल्म को प्राप्त हुए? वो प्राप्त हुए Everything Everywhere All at Once को। ठीक है, डेलियन क्वान और डेनियल स्कीनर द्वारा निर्देशित इस फ़िल्म ने सबसे ज़्यादा सात ऑस्कर पुरस्कार अपने नाम किए। मतलब सबसे ज़्यादा नॉमिनेशंस 11 कैटेगरीज में इसको नॉमिनेट किया गया। ठीक है, Everything Everywhere All at Once को, लेकिन मिला कितनी कैटेगरीज में इसको पुरस्कार? सात कैटेगरीज में इसको पुरस्कार मिला। निर्देशक इसके डेनियल क्वान और डेनियल स्किनर थे। मल्टीवर्स, मल्टीवर्स का मतलब होता है बहुत सारे ब्रह्मांड। तो कई ब्रह्मांडों का एक काल्पनिक समूह ये थीम है। इस पर आधारित अमेरिकी कॉमेडी ड्रामा फ़िल्म को सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म के ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो मल्टीवर्स का नाम आप याद रखेंगे। और इसी फ़िल्म के लिए डेनियल क्वान और डेनियल स्किनर्ट ने सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का पुरस्कार जीता। मलेशियाई अभिनेत्री मिशेल यो, ठीक है, इनको Everything Everywhere All at Once film में उनके शानदार अभिनय के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर मिला। तो सबसे कह सकते हैं सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर किसको मिला है? मिशेल यो को। और ये पहली एशियाई महिला हैं जिनको सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर मिला है। अमेरिकी साइकोलॉजिकल ड्रामा द वेल, जिसके निर्देशक डैरेन एरोनोफ्स्की थे, इसमें अभिनय के लिए ब्रैंडन फ्रेजर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर मिला है। ठीक है, मिशेल यो को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर और ब्रैंडन फ्रेजर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर मिला है। इसके अलावा भारत के लिए कार्तिकी गोंजाल्विस द्वारा निर्देशित एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म थी द एलिफेंट विस्परर्स, इसको जो है डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में ऑस्कर पुरस्कार दिया गया। तमिल भाषा की इस फ़िल्म की निर्देशक कार्तिकी गोंजाल्विस और निर्माता गुनीत मोंगा ने स्टेज पर जाकर के पुरस्कार ग्रहण किया। पहली बार यह मौका था जब किसी भारतीय प्रोडक्शन कंपनी को ऑस्कर पुरस्कार प्रदान जो है किया गया। ठीक है, एस एस राजामौली द्वारा निर्देशित तेलुगु फ़िल्म आर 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 का एक गाना था नाटू नाटू, आप सभी ने सुना होगा। उसके लिए सर्वश्रेष्ठ संगीत ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में उसको ऑस्कर दिया गया। नाटू नाटू के संगीतकार एम एम किरवानी और गीतकार चंद्र बोस, ठीक है, ये नाम याद रखेंगे। इन्होंने ही स्टेज पर जाके ये प्राइज ग्रहण किया था। इस गीत के गायक हैं राहुल सिपलीगंज और काल भैरव। अस्सीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 में बेस्ट सॉन्ग मोशन पिक्चर का अवार्ड ये भी जो है नाटू नाटू को मिला था।
भारतीय फ़िल्म निर्माता शौनक सेन द्वारा निर्देशित documentary film All That Breathes documentary feature film श्रेणी में शॉर्ट लिस्ट अंतिम पाँच फ़िल्मों में शामिल रही, लेकिन इसको ऑस्कर पुरस्कार नहीं मिल पाया। इस, इसी तरीके से पैन नलिन द्वारा निर्देशित एक गुजराती भाषा की फ़िल्म छेल्ले सो जो है भारत की तरफ़ से एक आधिकारिक प्रविष्टि थी अंतर्राष्ट्रीय फीचर फ़िल्म श्रेणी में प्रतिस्पर्धा के लिए, लेकिन ये भी जो है अंतिम पाँच फ़िल्मों में स्थान नहीं बना पाई। पिचानवे ऑस्कर पुरस्कारों में प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री दीपिका पादुकोण जो है ऑस्कर प्रस्तुतकर्ताओं या ऑस्कर प्रेजेंटर्स में शामिल रही। ऑस्कर के मंच पर वर्ष 1980 पुरस्कार प्रस्तुतकर्ता के रूप में पहुँचने वाली पहली भारतीय महिला परसिस खम्बाटा थी। ठीक है तो प्रेजेंटर्स की यहाँ पे बात हो रही है। पिचानवे ऑस्कर ऑस्कर पुरस्कारों को प्रेजेंट किसने किया? स्टेज को मतलब एक तरीके से कह सकते हैं, स्टेज पर जो उद्घोषक होते हैं, प्रस्तुतकर्ता होते हैं, मंच संचालन करता होते हैं, वो दीपिका पादुकोण रही। और 1980 में पहली अभिनेत्री कौन थी? परसिस खम्बाटा थी, जिन्होंने ऑस्कर को प्रेजेंट किया था। और 2016 में दूसरी भारतीय जो अभिनेत्री थी वो प्रियंका चोपड़ा थी। इसके बाद में आता है लेगाटम समृद्धि सूचकांक, ठीक है। लेगाटम प्रॉस्पेरिटी इंडेक्स जो है ये लेगाटम इंस्टीट्यूट के द्वारा हर साल जारी किया जाता है। लेगाटम इंस्टीट्यूट क्या है? ये लंदन स्थित एक लेगाटम कंपनी समूह के अंतर्गत एक स्वतंत्र संगठन है जो वैश्विक समृद्धि और मानव स्वतंत्रता के विस्तार को बढ़ावा देता है। तो ये इस सूचकांक का सोलहवां एडिशन है। एक सौ सड़सठ देशों को इसमें रैंक प्रदान की गई है। डेनमार्क पहले स्थान पर है, दक्षिणी सूडान लास्ट रैंक पर एक सौ सड़सठवें स्थान पर, और लेगाटम समृद्धि सूचकांक में भारत को 103वां स्थान मिला है। इस सूचकांक में वर्ष 2023 में पश्चिमी यूरोप जो है विश्व का सबसे समृद्ध क्षेत्र है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक की बात करते हैं तो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक जो है ये वॉशिंगटन डीसी यानी अमेरिका में जो एक थिंक टैंक है जिसका नाम है आपका द हेरिटेज फाउंडेशन, इसके द्वारा इसको जारी किया जाता है। 27 फरवरी 2023 को आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2023 को जारी किया गया। इसमें चार देशों को जो है अत्यधिक उच्च आर्थिक स्वतंत्रता स्कोर प्राप्त हुआ है। ये चार देश कौन-कौन से? सिंगापुर, स्विट्जरलैंड, आयरलैंड और ताइवान, और उन्हें आर्थिक रूप से स्वतंत्र श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है। पैंसठ देशों की अर्थव्यवस्थाएँ या पैंसठ देश ऐसे हैं जिनको गैर स्वतंत्र श्रेणी में रखा गया है, और भारत, ब्राजील और रूस जैसी जो अर्थव्यवस्थाएँ हैं वे इसी श्रेणी में हैं। तो भारत किस कैटेगरी में है याद रखेंगे, प्रायः गैर स्वतंत्र, मोस्टली अनफ्री कैटेगरी में इसको रखा गया है। सिंगापुर को सबसे स्वतंत्र अर्थव्यवस्था घोषित किया गया है और इस आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में 2023 में भारत को ओवरऑल इकतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। The agriculture innovation mission for climate में जो है भारत शामिल हो गया है, ठीक है। तो the agriculture innovation mission for climate ये जो है यूएसए और यूएई की एक संयुक्त पहल है जिसकी शुरुआत ग्लासगो में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2021 यानी कॉप 26 के दौरान हुई थी। और ए I am four C मतलब agriculture innovation mission for culture sorry climate जो है, ये 2021 से लेकर के 25 के बीच में जलवायु स्मार्ट कृषि और खाद्य प्रणालियों में नवाचार के लिए निवेश और समर्थन को बढ़ाना चाहता है। 22 फरवरी 2023 को भारत एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर करके इस, इस समूह में शामिल हो गया। भारत अबू धाबी में आयोजित आई टू you to समूह के पहले बिजनेस फोरम के दौरान ए I am four C में शामिल हुआ। इसमें टोटल सदस्यों की संख्या 55 है और 8 से 10 मई 2023 के बीच में इसकी जो मेजबानी जो थी वो अमेरिका की द्वारा की गई थी वॉशिंगटन डीसी में, ठीक है। इसके बाद में आता है आपका अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक। इसमें इंडिया की रैंकिंग बयालीसवीं है, पहले स्थान पर यूएसए है। अमेरिकी वाणिज्यिक संगठन यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स से संबद्ध ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर के द्वारा 2012 से लगातार इसको जारी किया जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक को। तो मैंने आपको दो चीज़ें पहले ही बता दी हैं कि अमेरिका पहले स्थान पर है और भारत की जो रैंकिंग है वो 42 है, ठीक है। 55 देशों में यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। पहले स्थान पर यूएसए हो गया, भारत बयालीसवें स्थान पर हो गया और एशिया में जो 15 देश हैं एशिया के, उसमें भारत 12वें स्थान पर है। और किस कैटेगरी में भारत को यहाँ पे रखा गया है? निम्न मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था की कैटेगरी में, लोअर मिडिल इनकम इकोनॉमिक्स की कैटेगरी में इसको शामिल किया गया है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है। उन्नीस सौ पचानवे से इसको लगातार जारी किया जा रहा है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का जो सचिवालय है वो बर्लिन में है, जर्मनी की राजधानी में, ठीक है। और भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2022 में 13 सर्वेक्षण और विशेषज्ञ मूल्यांकनों के आधार पर विश्व में 180 देशों और क्षेत्रों को सार्वजनिक क्षेत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार के स्तरों के अनुरूप इस सूचकांक में रैंकिंग प्रदान की गई है, ठीक है। तो इससे जुड़ी हुई आंकड़े यहाँ पे देखते हैं। सूचकांक में डेनमार्क पहले स्थान पर है और सोमालिया सबसे नीचे स्थान पर है, ठीक है। यानी डेनमार्क में जो भ्रष्टाचार है वो बिल्कुल न के बराबर है या सबसे अच्छी स्थिति है भ्रष्टाचार के मामले में, सकारात्मक स्थिति है। और सोमालिया जो है भ्रष्टाचार के मामले में सबसे भ्रष्ट देश जो है इसको यहाँ पे घोषित किया गया है। सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार वाला देश सोमालिया और सबसे कम भ्रष्टाचार वाला देश जो है वो डेनमार्क है। फिनलैंड, न्यूजीलैंड संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर है। भारत जो है भ्रष्टाचार के मामले में 40 अंकों के साथ में पिचासीवें स्थान पर है, ये आप याद रखेंगे। भारत वासेनार व्यवस्था का अध्यक्ष बना है। तो वासेनार ये क्या है? वासेनार व्यवस्था एक बहुपक्षीय स्वैच्छिक निर्यात नियंत्रण व्यवस्था है, एक्सपोर्ट कंट्रोल रेजिम। वासेनार जो नाम है ये द हेग नीदरलैंड में स्थित एक उपनगर के नाम से लिया गया है, जहां ये समझौता उन्नीस सौ पचानवे में हस्ताक्षरित किया गया था। इस व्यवस्था में 42 सदस्य हैं। 2017 में भारत इस व्यवस्था का सदस्य बना था। संयुक्त राष्ट्र के चार स्थायी सदस्य जो हैं, रूस, अमेरिका, फ्रांस और यूके, इस व्यवस्था के सदस्य हैं। चीन जो है इस व्यवस्था का सदस्य नहीं है, ठीक है।
एक जनवरी 2023 को भारत ने आधिकारिक तौर पर वासेनार व्यवस्था के पूर्ण सत्र की अध्यक्षता ग्रहण करी है और इसका जो कार्यकाल रहेगा भारत का एक वर्ष का जो है रहा था, एक जनवरी 2023 से लेकर के 31 दिसंबर 2023 तक। मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2023 की बात करते हैं। मानव स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की जो रैंकिंग है वो 109वीं है, ठीक है। 19 दिसंबर 2023 को वॉशिंगटन डीसी स्थित कैटो इंस्टीट्यूट और कनाडा के फ्रेजर इंस्टीट्यूट द्वारा संयुक्त रूप से मानव स्वतंत्रता सूचकांक यानी ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2023 को जारी किया गया। मानव स्वतंत्रता सूचकांक में सबसे शीर्ष देश स्विट्जरलैंड है, ठीक है, सबसे पहले स्थान पर। दक्षिण एशियाई देशों यानी सार्क देशों की बात की जाए, सार्क देशों की बात की जाए तो सार्क कंट्रीज में सबसे पहले स्थान पर सिंगापुर है। पूरे विश्व में रैंकिंग सिंगापुर की चवालीसवीं है मानव स्वतंत्रता सूचकांक में, ठीक है। मानव स्वतंत्रता सूचकांक में सिंगापुर की पूरी ग्लोबल जो रैंक देखी जाएगी 44 और दक्षिण एशियाई देशों में इसकी रैंकिंग पहली है और ग्लोबली पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है। भारत की रैंकिंग हमें यहाँ पता होनी चाहिए, नौवीं रैंकिंग है भारत की रीजनल, ठीक है, यानी सार्क के देशों में, और ओवरऑल रैंकिंग जो है वो 109वीं है एक सौ पैंसठ देशों में से। वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 की बात करते हैं। ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये जो है आपका इंसीड बिजनेस स्कूल द्वारा Descartes Institute for the Future Geneva तथा Human Capital Leadership Institute Singapore के सहयोग से जारी किया जाता है। दसवां संस्करण जारी किया गया, 134 देशों को इसमें शामिल किया गया। पहले पाँच स्थानों को याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये याद रखेंगे कि सबसे पहले स्थान पर है कौन, तो स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है और लास्ट वाला स्थान जो है वो चाड को मिला है। चाड जो है वो 134वें स्थान है वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक के मामले में। भारत की स्थिति देखेंगे तो भारत की स्थिति यहाँ पे 103वीं है ओवरऑल रैंकिंग इसकी, और किस आय वर्ग में इसको रखा गया है, निम्न मध्यम आय वर्ग में भारत को रखा गया है। क्षेत्रीय रैंक देखेंगे, क्षेत्रीय मतलब मध्य और दक्षिण एशिया में अगर देखेंगे, मध्य और दक्षिण एशिया के देशों में भारत की रैंकिंग पांचवी है। Rule of law index 2023 world justice project के द्वारा रूल ऑफ लॉ इंडेक्स जो है जारी किया गया है 2023 में, और इसमें जो शीर्ष देश है वो डेनमार्क है। वेनेजुएला इस रैंकिंग में बिल्कुल लास्ट वाले स्थान पर है, 142वें स्थान पर है। सूचकांक में छह दक्षिण एशियाई देशों में अगर बात की जाए तो भारत जो है वो क्षेत्रीय दृष्टि से तीसरे स्थान पर है और ओवरऑल रैंकिंग में जो है उन्यासीवें स्थान पर है, ठीक है।
इसके बाद में बात करते हैं वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2023 के बारे में। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स जो है ये चैरिटीज एड फाउंडेशन के द्वारा जारी किया जाता है, CAF के द्वारा। और ये जो इंडेक्स है, वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स है, ये उदारता से संबंधित, जनरसिटी से संबंधित वैश्विक प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालता है, कौन सा देश कितना उदार है।
तो 2023 की इस रैंकिंग में 142 देशों को शामिल किया गया है, जिसमें से इंडोनेशिया को विश्व का सबसे उदार देश जिसमें जो है बताया गया है। मोस्ट जनरस कंट्री जो है वो कौन है वर्ल्ड में? इंडोनेशिया है। भारत की रैंकिंग इसमें तैतालीसवीं है। अंतिम चार देश पोलैंड, क्रोएशिया, यमन और जापान। चारों को याद मत रखिएगा, अंतिम देश याद रखिएगा पोलैंड, ठीक है। अब इसके बाद में ये नया टॉपिक स्टार्ट होता है यहाँ से, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, ठीक है। इसको देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कॉप 28 के बारे में। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन 2023 यानी कॉप 28, ये 30 नवंबर से 12 दिसंबर 2023 के बीच में कहाँ पे आयोजित किया गया? ये दुबई में, ठीक है। संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में इसका आयोजन किया गया। और आधिकारिक रूप से ये जो सम्मेलन था ये UNFCCC के पक्षकारों के सम्मेलन का 28वां सत्र था, इसी वजह से इसको जो है कॉप 28 कहा जाता है। कॉप 28 का इसको नाम दिया गया। अध्यक्षता कॉप 28 की किसने करी, ये इंपॉर्टेंट है। कॉप 28 की अध्यक्षता दुबई में किसने करी थी? ये सुल्तान अहमद अल जाबेर के द्वारा करी गई थी। और इस सम्मेलन में जितने भी देश इसमें शामिल हुए थे, तो पेरिस समझौते के तहत जलवायु परिवर्तन को संबोधित करने के लिए वैश्विक प्रयासों के पहले वैश्विक स्टॉक टेक सहमति इस पर जो है यहाँ पर बनाई गई है। वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में 2019 के स्तरों की तुलना में 2030 तक ये लक्ष्य रखा गया है कि 2019 में जितना ग्रीन ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन हो रहा था उसमें 43% की हमको कटौती करनी होगी, कमी करनी होगी। और इस कटौती को जब हम करते हैं तभी हम जो ग्लोबल वार्मिंग का हमारा स्तर है उसको 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ कुछ और भी समझौते हुए हैं, उनमें से एक समझौता ये भी है कि वर्ष 2030 तक जो नवीकरणीय ऊर्जा है उसकी वैश्विक स्थापित क्षमता को 3 गुना करने में योगदान करने के लिए सभी देशों से जो है सर्वसम्मत समझौता करने का आह्वान किया गया है। और 2030 तक विश्व की स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन क्षमता को न्यूनतम 11,000 गीगावाट तक पहुंचाने का लक्ष्य भी जो है इस सम्मेलन में निर्धारित किया गया है। इसके अलावा वर्ष 2030 तक प्रत्येक वर्ष ऊर्जा दक्षता सुधार की वैश्विक औसत वार्षिक दर को 2% जो कि वर्तमान में है इससे दोगुना करते हुए 4% से ज्यादा करने का आह्वान किया गया है, ठीक है। कॉप 28 के लिए वैश्विक शीतलन प्रतिज्ञा, ग्लोबल कूलिंग प्लेज, इस प्रतिज्ञा में हस्ताक्षरकर्ता के रूप में 66 राष्ट्रीय सरकारें शामिल हैं जो वर्ष 2050 तक 2022 के स्तर के सापेक्ष वैश्विक स्तर पर सभी क्षेत्रों में शीतलन संबंधी उत्सर्जनों में न्यूनतम 68% की कटौती करने के लिए मिलकर कार्य करने के लिए प्रतिबद्ध है। मतलब ये एक लक्ष्य निर्धारित किया गया है। मतलब ये सारी चीज़ें जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, क्योंकि ये प्रतिज्ञा है वैश्विक शीतलन प्रतिज्ञा। शीतलन मतलब एक तरफ जहाँ ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है, तो उसको कम करना है हमको, ठीक है। तो 2050 तक 2022 के जितना लेवल था एक तरह से कह सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग का जितना भी लेवल था 2022 उसके सापेक्ष पूरे वैश्विक स्तर पर सभी क्षेत्रों में शीतलन संबंधी उत्सर्जनों में न्यूनतम आठ इसके बाद आता है आपका कॉप 28 के लिए वैश्विक शीतलन प्रतिज्ञा, ग्लोबल कूलिंग प्लेज। इसमें छियासठ राष्ट्रीय सरकारें शामिल हैं और इन्होंने एक प्रतिबद्धता जो है वो प्रकट करी है। वो प्रतिबद्धता क्या है कि 2050 तक 2022 के स्तर के सापेक्ष वैश्विक स्तर पर, पूरे विश्व के स्तर पर सभी क्षेत्रों में शीतलन संबंधी जो उत्सर्जन है, शीतलन संबंधी उत्सर्जनों का मतलब क्या है, जो एक तरह से जो एयर कंडीशन होते हैं, तो एयर कंडीशन होते हैं या मतलब एक तो वो एयर कंडीशन होते हैं जो हम घरों में यूज़ करते हैं, एक बड़े लेवल पर औद्योगिक स्तर पर भी जो है शीतलन की प्रक्रिया, कूलिंग की प्रक्रिया जो है वो अपनाई जाती है, तो उससे भी बहुत सारी हानिकारक चीज़ों का उत्सर्जन होता है। तो शीतलन से जुड़े हुए जितने भी उत्सर्जन हैं उनमें अड़सठ प्रतिशत तक की कटौती करनी है हमको 2050 तक। और लेवल क्या रखा गया है यहाँ पे 2022 का, 2022 में जो लेवल था उस लेवल के हिसाब से अड़सठ प्रतिशत तक की कमी करनी है हमको जो भी कूलिंग संबंधी हमारे उत्सर्जन है उसमें, ठीक है। इसके लिए छियासठ राष्ट्रीय सरकारों ने जो है आपस में सहमति व्यक्त करी है। कॉप 28 में यह घोषणा की गई कि परमाणु ऊर्जा क्षमता को 2050 तक बढ़ा करके कितना कर दिया जाए, तीन गुना किया जाए। और कॉप 28 के दौरान आयोजित वैश्विक जलवायु कार्रवाई शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है हिस्सा लिया है। आगे देखते हैं, ये सम्मेलन 1 से 2 दिसंबर 2023 को आयोजित किया गया। भारत द्वारा, ये इंपॉर्टेंट है, भारत द्वारा वर्ष 2028 में आयोजित होने वाले कॉप 33 की मेजबानी पेशकश की गई है। मतलब अभी अध्यक्षता मिली नहीं है भारत को, मतलब मेजबानी मिली नहीं है, जो तैंतीसवां कॉप आयोजित किया जाएगा उसकी उन्होंने एक तरह से कह सकते हैं अपना जो सुझाव है वो रखा है। इस पर अगर स्वीकृति जो है इनको मिल जाती है तो 2002 के बाद में ये दूसरा कॉप सम्मेलन होगा जिसका आयोजन भारत में किया जाएगा। इससे पहले 2002 में जो है इसका आयोजन भारत में किया गया था। कॉप 28 के दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने ग्रीन क्रेडिट पहल का शुभारंभ किया। ये पर्यावरण के लिए जीवन शैली, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट अभियान के तहत भारत सरकार की एक पहल है। तो ग्रीन क्रेडिट पहल किसकी पहल है? ये भारत सरकार की पहल है। यूनिसेफ और जनरेशन अनलिमिटेड द्वारा भारत के पर्यावरण एवं वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के सहयोग से 8 दिसंबर 2023 को दुबई में कॉप 28 के दौरान ग्रीन राइजिंग पहल का शुभारंभ किया गया। याद क्या रखना है, ग्रीन राइजिंग पहल जो है किस किस के सहयोग से स्टार्ट करी गई है? तो यूनिसेफ और जनरेशन अनलिमिटेड, भारत का पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, इनके सहयोग से कॉप 28 के दौरान ग्रीन राइजिंग पहल का शुभारंभ 8 दिसंबर 2022 को किया गया, 2023 को किया गया।
उद्देश्य क्या है इस पहल का? विश्व भर में जो युवा हैं, युवाओं को विभिन्न हरित पहलों में भागीदारी करना और अपने आप को जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के अनुकूल ढालने के लिए प्रमोट करना, ठीक है। ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस को जल शक्ति मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नेतृत्व में कॉप 28 के दौरान लॉन्च किया गया। इस अलायंस में, ठीक है, ये जो ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस है, इस अलायंस में 11 देशों के 275 से ज़्यादा ऐसे शहर हैं जो नदियों के तट पर स्थित हैं, नदी शहर हैं, ठीक है, वो इसमें शामिल हैं। और 11 देश हैं, वो आपको पता ही है इसमें, ठीक है। 16 नवंबर 2023 को यूएई द्वारा कॉप 28 से पूर्व विश्व के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्र, जिसका नाम है Al Dhafra solar photovoltaic independent power project, इसका उद्घाटन किया गया 16 नवंबर 2023 को, ठीक है, कॉप 28 के आयोजन से पहले। क्षमता इसकी दो गीगावाट है। अब कॉप 28 के बारे में बात कर रहे थे हम, तो कॉप 29 और कॉप 23 इनका आयोजन कहाँ कहाँ पे होगा? तो कॉप 29 का आयोजन होगा अजरबैजान में और कॉप कॉप थर्टी का आयोजन जो होगा वो ब्राजील में प्रस्तावित है, ठीक है। ये 2025 में होगा कॉप थर्टी और कॉप 29 2024 में। और कॉप 33 के लिए जो है मेजबानी के लिए भारत ने अपनी पेशकश जो है रखी है सभी सदस्यों के सामने। अगर वो स्वीकृत हो जाती है तो 2002 के बाद में 2000 2002 के बाद में ये पहला कॉप होगा, कॉप 33, जिसकी मेजबानी भारत के द्वारा की जाएगी। दूसरा, ठीक है, कॉप फाइव मिनी माता अभी समय पर पांचवी बैठक 30 अक्टूबर से 3 नवंबर 2023 के बीच में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में पारे पर मिना माता अभिसमय के पक्षकारों के सम्मेलन की पांचवी बैठक का आयोजन किया गया, ठीक है। और इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? क्लाउडिया दुमित्रु के द्वारा की गई, जो रोमानिया देश के हैं, क्लाउडिया दुमित्रु, याद रखेंगे। कॉप फाइव की अध्यक्षता, ठीक है। कॉप फाइव का मतलब क्या है? ये मिनी माता अभी समय पर पांचवी बैठक है। और देखिए ये करंट से जुड़ी हुई चीज़ है और इसी से जुड़ा हुआ, क्योंकि ये current affairs किसी ने पढ़ा होगा, इस पर थोड़ा सा इस वाले पे थोड़ा सा किसी ने काम किया होगा, तो ये पूछ लिया गया कि जो मिनी माता रोग जो है वो किसकी वजह से होता है, ठीक है, पारे की वजह से होता है। तो ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है आरओ में। तो इसी तरीके से चीज़ों को देखते चलना है। कॉप फाइव में तेईस निर्णय जो है अपनाए गए, जिनमें से कुछ महत्वपूर्ण निर्णय नीचे दिए जा रहे हैं, इनको देख लीजिएगा। बैटरी होती हैं, स्विच हैं, रिले हैं, फ्लोरसेंट लैंप हैं, इनमें प्रयोग होने वाला जो पारा होता है उस पारे को कम करना और समाप्त करना, इसके लिए नई तिथियों की घोषणा की जाएगी। दंत मिश्रण यानी डेंटल अमलगम जो होता है दांतों में भरने वाला, ठीक है, इसको 2025 तक चरणबद्ध तरीके से कम करने का निर्णय लिया गया है। इसके अलावा 2025 तक चरणबद्ध रूप से सौंदर्य प्रसाधन जो होते हैं, कॉस्मेटिक्स जो होते हैं, उसमें प्रयोग होने वाला पारा जो है उसको कम करना, और 2025 के बाद में जितने भी कॉस्मेटिक्स होते हैं उसमें पारे का पूर्ण रूप से जो उस पर बैन करने का निर्णय भी लिया गया, मतलब बैन किया जाएगा 2025 के बाद में जो कॉस्मेटिक्स में पारा वगैरह यूज होता है। सात साल की वार्ता के बाद में पार्टियों ने पारे या पारा यौगिकों से दूषित अपशिष्टों में पारे की कुल सांद्रता की सीमा जो है निर्धारित करने पर सहमति व्यक्त की है और पारे की कुल सांद्रता की सीमा जो निर्धारित की गई है वो कितनी है, ये इंपॉर्टेंट है, पंद्रह मिलीग्राम प्रति किलोग्राम, एक किलोग्राम में जो है पंद्रह एम जी जो पारा है ये सांद्रता इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मिनी माता अभिसमय के अंगीकरण की दसवीं वर्षगांठ के अवसर पर उनतीस अक्टूबर 2023 को मीना माता फिल्म का प्रदर्शन भी किया गया और मीना माता फिल्म के जो डायरेक्टर हैं वो कौन है, एंड्रयू लेविटास। मीना माता अभिसमय के पक्षकारों के सम्मेलन की अगली बैठक यानी कॉप सिक्स, ये कॉप फाइव था, कॉप सिक्स की अध्यक्षता जिनेवा में, ठीक है, चिली की अध्यक्षता में जो है की जाएगी। अध्यक्ष इसका चिली होगा और ये आयोजित कहाँ पे होगा, जिनेवा में होगा। कॉप सिक्स की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी, तो ओस्वाडो पैट्रिसियो अल्वारेज पेरिस, ठीक है, ये चिली के हैं। पारे पर मिनामाता अभिसमय, ये क्या है, ये एक संधि है, इसको 2013 में अपनाया गया और 16 अगस्त 2017 को जो है ये लागू हुई थी। भारत जो है मिनामाता अभिसमय का एक पक्षकार है और 2018 में भारत ने मिनामाता अभिसमय का अनुसमर्थन किया था, रेटिफिकेशन किया था। वर्तमान में यानी 12 जनवरी 2024 तक का ये आंकड़ा है, पारे पर मिनामाता अभिसमय के कुल जो हस्ताक्षरकर्ता देश हैं उनकी संख्या 128 है, एक सौ सैंतालीस देश जो है इसके पक्षकार हैं। जीपीएआई शिखर सम्मेलन 2023 की बात करते हैं, ठीक है। तो पहले जीपीएआई क्या है इसको थोड़ा समझिए, तभी उसको समझने में थोड़ा सा हमको पढ़ने में थोड़ा सा इंटरेस्ट आएगा। सबसे पहले जीपीआई समझते हैं। जीपीआई क्या है? जीपीआई का मतलब है global partnership on artificial intelligence, यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर वैश्विक साझेदारी। यह एक अंतर्राष्ट्रीय और बहुहित धारक पहल है। यह सदस्य राष्ट्रों के बीच में जो एआई है यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ाने के लिए एक वैश्विक साझेदारी, ग्लोबल पार्टनरशिप है, ठीक है। इसको कब लॉन्च किया गया था? 15 जून 2020 को। सचिवालय जीपीएआई का पेरिस, ठीक है, पेरिस से स्थित जो आपका आर्थिक और विकास संगठन है OECD है, वहाँ पर जो है इसका सचिवालय स्थापित किया गया है। इसके संस्थापक जो सदस्य हैं वो पंद्रह हैं, जिसमें से चौदह देशों के नाम यहाँ पर दे रखे हैं और एक यूरोपीय यूनियन है। इस तरीके से पंद्रह संस्थापक सदस्य हैं। और वर्तमान में जो global partnership on artificial intelligence ये जो समूह है इसके सदस्यों की कुल संख्या उनतीस है, ठीक है। और जो OECD है इसमें स्थायी पर्यवेक्षक की भूमिका निभा रहा है, परमानेंट ऑब्जर्वर की भूमिका निभा रहा है। दिसंबर 2020 में यूनेस्को भी जो है जीपीएआई के पर्यवेक्षक रूप में शामिल हुआ था। तो जीपीएआई ये आपको थोड़ा सा पता यहाँ से चल गया। अब इसके बारे में यहाँ से हम पढ़ेंगे। तो जीपीएआई यानी global partnership on artificial intelligence, इसका जो शिखर सम्मेलन है वो 12 से 14 दिसंबर 2023 के बीच में भारत मंडपम नई दिल्ली में जो है आयोजित किया गया और 2023-24 की अवधि के लिए भारत जो है जीपीएआई परिषद का अध्यक्ष है, ये भी आप याद रखेंगे। इसी सम्मेलन के दौरान जो है जीपीआई पर नई दिल्ली घोषणा पत्र जो है अंगीकृत जितने भी सदस्य थे उनके द्वारा किया गया।
इसको याद कर लीजिएगा, ये संभावना है कि पूछा जा सकता है। जीपीएआई के शिखर सम्मेलन, तो जैसे मैचिंग वाला क्वेश्चन दे सकता है, पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, दूसरा कहाँ हुआ, तीसरा कहाँ हुआ। सरल सरल क्वेश्चन बनाएगा तो इनकी सम्मेलनों का स्थान पूछ लेगा, अगर थोड़ा कठिन बना देगा तो ईयर पूछ लेगा, ठीक है। तो कनाडा के मॉन्ट्रियल में पहला, दूसरा आपका फ्रांस के पेरिस में और तीसरा आपका जापान की राजधानी टोक्यो में। प्रथम वैश्विक एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन, ये जो है इसके प्रथम संस्करण का आयोजन हुआ है कहाँ पर? यूके के ब्लैचले पार्क में। यूके के ब्लैचले पार्क में पहला वैश्विक एआई शिखर सुरक्षा सम्मेलन जो है इसका पहला एडिशन यहाँ पर आयोजित किया गया है और इसमें 28 देशों और यूरोपियन यूनियन जो है, ईयू जो है, उन्होंने हिस्सा लिया है और 28 जो प्रमुख देश हैं उन्होंने ब्लैचले डिक्लेरेशन पर भी इस कार्यक्रम के दौरान हस्ताक्षर किए हैं। ब्लैचले घोषणा फ्रंटियर एआई जोखिम से निपटने के लिए पहला वैश्विक समझौता है और यह विश्व के प्रमुख एआई प्रयोक्ताओं के बीच में उच्च स्तरीय राजनीतिक सहमति और प्रतिबद्धता को दर्शाता है। 2 नवंबर 2023 को यूके में विश्व के प्रथम एआई सुरक्षा संस्थान को लॉन्च किया गया। ब्लैचले पार्क का नाम इसमें आया है जहां पर यह सम्मेलन हुआ। ब्लैचले पार्क वही स्थान है जहां एलन ट्यूरिंग और इनके अलावा जो अन्य वैज्ञानिक थे उन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान जर्मनी के जो नाजी थे उनके एनिग्मा कोड को क्रैक किया था। इस पर एक मूवी भी बनी है, आपने देखी होता था इमिटेशन गेम, देखिएगा, एलन ट्यूरिंग की पूरी कहानी उसमें दिखाई गई है, ठीक है। वो जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो वहाँ पर जो जर्मनी के नाजियों के जो कोड आते थे उनको क्रैक किया जाता था, किस तरीके से क्रैक किया जाता था। कोलोसस, जिसे विश्व का पहला इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्राम योग कंप्यूटर कहा जाता है, उसका उपयोग यूके के बकिंघमशायर में स्थित ब्लैचले पार्क में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हिटलर और उसके जनरलों के बीच में जो कूट लिखित संदेश होते थे, इनक्रिप्टेड मैसेज जो होते थे, उनको पढ़ने के लिए किया गया था। किसका प्रयोग? कोलोसस का। इस शिखर सम्मेलन में भारत की ओर से इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने हिस्सा लिया। इसके अलावा ये स्टेटमेंट भी थोड़ा सा देख लीजिएगा यहाँ से। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा शिखर सम्मेलन का अगला संस्करण जो है उसकी मेजबानी किसको सौंपी गई है? फ्रांस को सौंपी गई है। इसके बाद में आता है आपका थ्री बेसिन समिट या ब्राजाविल समिट। तो पहले थ्री बेसिन को समझते हैं कि थ्री बेसिन क्या है, उसके बाद में आगे बात करेंगे कि ये समिट में कौन कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें। थ्री बेसिन समझिए, थ्री बेसिन क्या है। कर्क रेखा यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और मकर रेखा यानी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, इनके बीच में अवस्थित जो बेसिन है जैसे कि अमेजन बेसिन, कांगो बेसिन और बोर्नियो मेकांग दक्षिण पूर्वी एशिया जो बेसिन, ये तीन बेसिन जो है इनको थ्री बेसिन कहा जाता है संयुक्त रूप से। तीनों बेसिनों के अंतर्गत विश्व का 80% जो उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र है वो शामिल है। इसके साथ साथ पूरे विश्व की जो दो तिहाई जैव विविधता है वो इन तीनों वनों के अंतर्गत आती है, ठीक है। थ्री बेसिन, इनको याद रखेंगे। अमेजन बेसिन का नाम आया इसमें। अमेजन बेसिन पृथ्वी पर सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र है, यानी लार्जेस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, जो कहाँ पे है? साउथ अमेरिका में है अमेजन बेसिन। और ब्राजील सहित यह दक्षिण अमेरिका के नौ देशों में फैला हुआ है। Brazil, Venezuela, Colombia, Suriname, Peru, Ecuador, Bolivia, French Guiana और गियाना। कांगो बेसिन की बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से ये दूसरा सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र है और जो तीसरा वाला था वो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा है। तो ये तीनों जो है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड रैंक पर हैं पूरे उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र के आधार पर, ठीक है। तो कांगो बेसिन की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ विश्व का जितना भी उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्र उसका छः परसेंट हिस्सा जो है वो कांगो बेसिन में है। यह मध्य अफ्रीका के छह देशों में फैला हुआ है। वो छह देश कौन कौन से हैं? कांगो गणराज्य, कैमरून, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, गैबन, इक्वेटोरियल गिनी और सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक। इन छह देशों में जो है कांगो बेसिन फैला हुआ है। इसके बाद में तीसरा आपका था बोर्नियो मेकांग दक्षिण पूर्व एशिया बेसिन। ये तीसरा सबसे बड़ा कार्बन सिंक है जो एशिया के दो उपक्षेत्रों बोर्नियो द्वीप और मेकांग नदी में विस्तृत है। तो ये तीनों जो बेसिन थे इनको संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? थ्री बेसिन कहा जाता है। और ये दोनों कहाँ पे पड़ते हैं? ये कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में अवस्थित हैं, ठीक है। तो अफ्रीकी देश कांगो गणराज्य की राजधानी ब्राजाविल, ब्राजाविल जो नाम दे रखा है इसमें ब्राजाविल समिट, तो ब्राजाविल क्या है? अफ्रीकी देश कांगो गणराज्य की राजधानी है। और इसी ब्राजाविल में 26 से 28 अक्टूबर 2023 के बीच में थ्री बेसिन शिखर सम्मेलन का दूसरा संस्करण आयोजित किया गया। और थ्री बेसिन शिखर सम्मेलन का पहला संस्करण 2011 में कांगो गणराज्य की राजधानी ब्राजाविल में ही आयोजित किया गया। दोनों ही जो इसके संस्करण है, प्रथम और द्वितीय, दोनों ही ब्राजाविल में आयोजित किए गए। और इसका जो थीम था वो था एक स्थायी भविष्य के लिए सामूहिक प्रतिबद्धता, ये भी आप याद रखेंगे। सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? कांगो के राष्ट्रपति डेनिस ससई नगेसो, ठीक है। डेनिस ससई नगेसो ने जो है इसकी अध्यक्षता करी थी। भारत की ओर से इस शिखर सम्मेलन में भारत के विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने हिस्सा लिया था। इसके बाद में आता है आपका जी सेवेंटी सेवन शिखर सम्मेलन। 15 से 16 सितंबर 2023 को जी सेवेंटी सेवन चीन का दो दिवसीय शिखर सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया हुआ? स्थान याद रखना है हवाना, क्यूबा में, ठीक है। अध्यक्षता क्यूबा के राष्ट्रपति ने करी जिनका नाम है मिगुएल डियाज कैनल। आयोजन कहाँ पे हुआ? हवाना में। अध्यक्षता करी मिगुएल डियाज कैनल जो कि क्यूबा के राष्ट्रपति हैं। थीम क्या था? वर्तमान विकास चुनौतियां, विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार की भूमिका, ये इसका थीम था जी सेवेंटी सेवन का। और जी सेवेंटी सेवन में जो कि चीन में हुआ है शिखर सम्मेलन, इसका संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुतरेस ने भी जो है इसमें हिस्सा लिया। इनके अलावा कई देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने इसमें हिस्सा लिया।
जी सेवेंटी सेवन का आगामी शिखर सम्मेलन 2024 में युगांडा में आयोजित किया जाएगा और 2022 में इसका जो शिखर सम्मेलन था पिछला वाला, यानी ये 23 वाला ये आपका हवाना में क्यूबा की राजधानी में आयोजित हुआ है, 24 वाला युगांडा में, 22 वाला पिछला था वो पाकिस्तान की अध्यक्षता में आयोजित किया गया था। उल्लेखनीय है कि उन्नीस सौ चौंसठ में जी सेवेंटी सेवन का गठन जब हुआ था उसके बाद में भारत ने ही पहली बार इसकी अध्यक्षता की थी। तो गठन कब हुआ? 1964 में, और पहली बार अध्यक्षता इसकी किसने करी थी? भारत ने करी थी। अब यहाँ जी सेवेंटी सेवन के बारे में कुछ जानकारी दे रखी है। ग्रुप ऑफ 77 की स्थापना 15 जून उन्नीस सौ चौंसठ और जब इसकी स्थापना हुई तो 77 विकासशील देशों के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो जी सेवेंटी सेवन है वो विकासशील देशों का सबसे बड़ा अंतर सरकारी संगठन है। अब जो वर्तमान में संख्या पहुंच गई है जी सेवेंटी सेवन के सदस्यों की वो 134 हो गई है, ठीक है। चीन ये कहता है, क्योंकि चीन खुद को विकसित राष्ट्र मानता है, वो विकासशील नहीं मानता, हालांकि है वो विकासशील लेकिन खुद को वो विकसित मानता है, तो इस वजह से वो कहता है कि वो जी सेवेंटी सेवन का मेंबर नहीं है, क्योंकि इसके जो मेंबर हैं, जितने भी मेंबर हैं वो ऐसे मेंबर हैं जो विकासशील देश हैं, ठीक है। तो चीन जो है वो इसको अपना सदस्य, मतलब खुद को इसका सदस्य नहीं मानता है, वो ये कहता है कि वो इस मिशन को एक तरह से कह सकते हैं सपोर्ट करता है, समर्थक है वो इसका, लेकिन इसका सदस्य नहीं है। अट्ठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 9 से 10 सितंबर 2023 को ये भारत मंडपम प्रगति मैदान नई दिल्ली में आयोजित हुआ और भारत द्वारा आयोजित किया गया पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन था। 60 शहरों में भारत के लगभग 200 बैठकें इसकी आयोजित की गई। भारत के 60 शहरों में अलग-अलग 200 बैठकें जो है इसकी आयोजित की गई। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ, वाराणसी, आगरा और ग्रेटर नोएडा, लखनऊ, वाराणसी, आगरा, नोएडा, यानी वी ए एन एल इस तरीके से आप याद कर लीजिएगा, वाराणसी, आगरा और नोएडा और लखनऊ, ठीक है। तो वी ए एन एल चार शहरों में जो है जी ट्वेंटी की बैठक जो थी उनका आयोजन किया गया। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का जो शेरपा नियुक्त किया गया वो अमिताभ कांत को और हर्षवर्धन श्रृंगला जो है इसके मुख्य समन्वयक यानी चीफ कोऑर्डिनेटर जो है ये नियुक्त किए गए थे। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के दौरान जो अतिथि देश थे बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई को जो है अतिथि देशों के रूप में यहाँ पे आमंत्रित किया गया था। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के प्रमुख परिणाम के रूप में सदस्यों, जो सदस्य देश थे उनके द्वारा सर्वसम्मति से जी ट्वेंटी नई दिल्ली लीडर्स घोषणा पत्र को अंगीकृत किया गया, स्वीकार किया गया। अफ्रीकी संघ जो है वो जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य जो है वो बन गया है, ठीक है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान 9 सितंबर 2023 को अफ्रीकी यूनियन जो है वो जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य बन गया। यूरोपीय संघ के बाद में जी ट्वेंटी में शामिल होने वाला यह दूसरा क्षेत्रीय गुट है। देश की बात नहीं हो रही है, क्षेत्रीय गुट। तो पहला क्षेत्रीय गुट यूरोपीय यूनियन था, दूसरा क्षेत्रीय जो गुट है वो अफ्रीकन यूनियन है जो कि जी ट्वेंटी में शामिल हुआ है। जी ट्वेंटी की स्थापना 1999 में हुई थी और इसकी स्थापना के बाद में ये पहला अवसर है जब इसकी समूह की सदस्यता का विस्तार किया गया है।
अफ्रीकी संघ जहाँ जिसके बारे में बात हो रही है, जो कि जी ट्वेंटी में शामिल हुआ है, तो इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। अफ्रीकी संघ एक महाद्वीपीय निकाय है, कॉन्टिनेंटल बॉडी है, जिसमें अफ्रीका महाद्वीप के कितने देश आते हैं? पचपन देश आते हैं। दो हज़ार दो में इसको ऑफिशियली लॉन्च किया गया और अफ्रीकन यूनियन के वर्तमान जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं अजाली असोमानी, ठीक है, ये कोरो कोमोरोस देश के राष्ट्रपति हैं अजाली असोमानी, ठीक है, अफ्रीकन यूनियन के प्रेसिडेंट हैं। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का शुभारंभ हुआ, ठीक है, इसी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान में। किसने किया? ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। किस किस के साथ मिलकर के? Singapore, Bangladesh, Italy, America, Brazil, Argentina, Mauritius, नाम मत याद रखना देशों के, ठीक है। तो इन नेताओं के साथ मिलकर के वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन यानी ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस का शुभारंभ किया गया। जो वैश्विक बायोफ्यूल अलायंस है जी ट्वेंटी के अध्यक्ष रूप में ये किसकी पहल है? ये भारत की एक पहल है। भारत की पहल के फलस्वरूप ही ये जो है अस्तित्व में आया है। ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस जो है ये जैव ईंधनों के प्रमुख उत्पादक एवं उपभोक्ता देश हैं। इसमें से यहाँ पे देखेंगे हम अमेरिका हो गया, ब्राजील हो गया, भारत जो हो गया। तो ये जो है वैश्विक एथेनॉल उत्पादन में लगभग पिचासी प्रतिशत का कंट्रीब्यूशन देते हैं। सबसे ज़्यादा एथेनॉल उत्पादन अमेरिका करता है, बायोफ्यूल है एथेनॉल, ठीक है। ब्राजील तीस परसेंट का कंट्रीब्यूशन देता है, भारत तीन परसेंट का कंट्रीब्यूशन देता है। कुल मिलाकर के जो है पिचासी प्रतिशत और उपभोग के मामले में बात की जाए तो इक्यासी प्रतिशत इनका योगदान है। भारत मध्य पूर्व आर्थिक गलियारा 9 सितंबर 2023 को जो है I M E C, I M E C को चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के प्रत्युत्तर के रूप में देखा जाता है। ये आई एम ई सी क्या है? India Middle East Europe economic corridor है, ठीक है। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के दौरान Bharat, America, Saudi Arab, UAE, France, Germany और इटली, इसके अलावा यूरोपीय संघ के नेताओं के बीच में भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा की स्थापना के लिए एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किया गया है, ठीक है। आईएमईसी एशिया, अरब की खाड़ी और यूरोप के मध्य विस्तारित कनेक्टिविटी और आर्थिक एकीकरण के माध्यम से आर्थिक विकास को प्रमोट करने का काम करेगा। इसका निर्माण जो होगा आईएमसी का दो अलग अलग गलियारों से मिलकर के होगा। इसमें से पहला गलियारा पूर्वी गलियारा है, ईस्ट कॉरिडोर, जो भारत को अरब की खाड़ी से जोड़ेगा, और नॉर्थर्न कॉरिडोर जो है ये अरब की खाड़ी को यूरोप से जोड़ेगा। इसके बाद में जो ये गलियारा होगा इससे Bharat, UAE, Saudi Arab, Jordan, Israel, Europe, इन देशों के बीच में वस्तुओं और सेवाओं का जो पारगमन है वो आसानी से सुनिश्चित हो सकेगा। अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के समापन के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्राजील के राष्ट्रपति Luiz Inacio Lula da Silva इनको अध्यक्षता का गेवल सौंपा। यानी जो उन्नीसवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होगा 2024 में वो कहाँ पे होगा? ब्राजील में होगा, रियो डी जेनेरियो में।
भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के बारे में बात करते हैं। भारत जो था एक दिसंबर 2022 से लेकर के 30 नवंबर 2023 तक जी ट्वेंटी का अध्यक्ष था। और जी ट्वेंटी की अध्यक्षता जो है किस थीम पर आधारित थी? भारत की जो थीम थी वो थी वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है, यानी एक पृथ्वी एक कुटुंब एक भविष्य, one earth one family one future, ये जो है इसकी थीम थी। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का जो लोगो है वो भारत के राष्ट्रीय ध्वज से प्रेरित है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में जो रंग होते हैं केसरिया, सफेद, हरा और जो नीला रंग उसके चक्र का होता है उन्हीं रंगों से प्रेरित है। ये जो लोगो है जी ट्वेंटी का, इसमें राष्ट्रीय फूल कमल, कमल के साथ में पृथ्वी को दर्शाया गया है, जो कि एक तरह से चुनौतियों के बीच में विकास को डिनोट करता है। कमल की जो सात पंखुड़ियां हैं वे सात महाद्वीपों और सात सार्वभौमिक संगीत के स्वरों को रिप्रेजेंट करती हैं। जी ट्वेंटी के लोगों के नीचे देवनागरी लिपि में क्या लिखा हुआ है? भारत लिखा हुआ है, याद रखेंगे। तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन ये कहाँ पे हुआ? जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ, चार से सात सितंबर 2023 को, और इसकी अध्यक्षता इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो के द्वारा की गई। इस केंद्रीय विषय जो है, इसका जो थीम है वो है ASEAN matters epicentrum of growth. ASEAN matters epicentrum of growth जो है तैंतालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन की केंद्रीय थीम है, ठीक है। इस शिखर सम्मेलन के समापन पर इंडोनेशिया द्वारा आसियान की जो अध्यक्षता है वो लाओ पीडीआर को सौंप दी गई, लाओ पीडीआर को सौंप दी गई। लाओ पीडीआर क्या है? लाओ पीडीआर को आप लाओस के नाम से भी जानते हैं, इसको चाहे लाओस कह लो चाहे इसको आप लाओ पीडीआर कह लो, ठीक है। तो 2024 में आसियान की जो अध्यक्षता है वो लाओ पीडीआर के द्वारा की जाएगी। वर्ष 2024 में लाओ पीडीआर द्वारा आसियान की अध्यक्षता इनहेंसिंग कनेक्टिविटी एंड रेजिलियंस नामक विषय पर केंद्रित रहेगी। यानी 2024 का थीम जो है यहाँ पे पहले से बता दिया गया है, एनहेंसिंग कनेक्टिविटी एंड रेजिलियंस। अब यहाँ पे लाओ पीडीआर की बात हुई है तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लीजिए। लाओ पीडीआर क्या है, इसका अगर पूर्ण रूप देखेंगे तो लाओ पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये दक्षिण पूर्वी एशिया में एक लैंड लॉक्ड कंट्री है लाओस। लाओ पीडीआर या लाओस एक ही बात है, ठीक है। तो साउथ ईस्ट एशिया का कंट्री है, लैंड लॉक कंट्री है। इसकी सीमा जो है नॉर्थ वेस्ट में म्यांमार और चीन से मिलती है, पूर्व में वियतनाम से मिलती है, दक्षिण में कंबोडिया से मिलती है और पश्चिम में थाईलैंड से इसकी सीमा मिलती है। कैपिटल इसकी क्या है? वियंतियाने। वियंतियाने इसकी कैपिटल है, करेंसी है इसकी लाओ कीप, ये याद रखेंगे। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो के निमंत्रण पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 6 से 7 सितंबर 2023 के बीच में जकार्ता इंडोनेशिया की यात्रा संपन्न की और इस यात्रा के दौरान 20वें आसियान भारत शिखर सम्मेलन, इसके साथ साथ 18वें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया। 7 सितंबर 2023 को जकार्ता इंडोनेशिया में 20वां आसियान भारत शिखर सम्मेलन जो है आयोजित किया गया।
सात सितंबर 2023 को जकार्ता, इंडोनेशिया में अठारहवें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का भी आयोजन किया गया। इस शिखर सम्मेलन में आसियान सदस्य राष्ट्रों के अलावा आठ वार्ता भागीदारों ने भाग लिया था। और जो ये शिखर सम्मेलन हुआ था, इसमें तिमोर लेस्ते देश के जो प्रधानमंत्री थे, वो पर्यवेक्षक यानी ऑब्जर्वर के रूप में शामिल हुए थे। और भारत जो है पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का एक संस्थापक सदस्य है। अब तिमोर लेस्ते का नाम आया है तो तिमोर लेस्ते में खोला जाएगा भारतीय दूतावास, ठीक है? तिमोर लेस्ते को पूर्वी तिमोर भी कहा जाता है, दोनों एक ही चीज़ है, तिमोर लेस्ते, पूर्वी तिमोर एक ही बात है। सात सितंबर 2023 को इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में आसियान भारत शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली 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 नहीं है, ये दिल्ली है, ठीक है? ये है दिल्ली। दिल्ली क्या है? दिल्ली का मतलब ये तिमोर लेस्ते की कैपिटल है, ठीक है? तो सात सितंबर 2023 को नरेंद्र मोदी ने दिल्ली, जो कि तिमोर लेस्ते की कैपिटल है, इसमें भारतीय दूतावास यानी इंडियन एम्बेसी स्थापित किए जाने की घोषणा की। तो भारत की एम्बेसी कहाँ पे स्थापित की जा रही है? दिल्ली तिमोर लेस्ते में। और ये शहर इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये पुर्तगाल और इंडोनेशिया से देश की स्वतंत्रता के लिए हुए संघर्ष की याद दिलाता है। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन, ये 22 से 24 अगस्त 2023 को कहाँ पे? जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया। और अध्यक्षता किसने करी? दक्षिण अफ्रीका ने ही करी। कोविड 19 महामारी के बाद में ये पहला मौका था जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के जितने भी नेता थे वो फ़िज़िकल रूप से जो है इसमें सम्मिलित हुए थे, क्योंकि 2019 में आपको पता है कोविड आया था। कोविड के बाद में इसकी जो सम्मेलन हुए थे वो वर्चुअल माध्यम से हुए थे, कॉन्फ्रेंसिंग रूप में हुए थे, ठीक है। तो पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का जो थीम था, थीम क्या था? ब्रिक्स और अफ्रीका पारस पारस्परिक रूप से त्वरित विकास, सतत विकास और समावेशी बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी, ये इसका थीम था पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का, ठीक है। पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के पश्चात जोहान्सबर्ग द्वितीय घोषणा पत्र जो है इसको अंगीकृत किया गया। इसके अलावा ब्रिक्स समूह में छह नए सदस्यों को शामिल किए जाने की घोषणा की गई। ये छह नए सदस्य कौन कौन से हैं? अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और यूएई। इन छह देशों में से सिर्फ़ अर्जेंटीना को छोड़ करके जो पाँच देश थे वो एक जनवरी 2024 से ब्रिक्स के पूर्णकालिक सदस्य यानी फुल मेंबर बन गए हैं। इस प्रकार अब ब्रिक्स में जो सदस्य हैं उनकी संख्या कितनी है? दस हो गई है। पहले कितनी थी? पाँच थी। तो छह सदस्य थे, अर्जेंटीना इसमें शामिल नहीं हुआ है। पाँच अर्जेंटीना को छोड़कर जो देश हैं वो इसमें शामिल हो गए। तो अब जो है इसकी संख्या कितनी हो गई है? दस हो गई है, ठीक है। अर्जेंटीना के नए राष्ट्रपति जेवियर मिलेई के नेतृत्व में ब्रिक्स में इन्होंने शामिल होने से इनकार कर दिया था। इस शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री ने ब्रिक्स स्पेस एक्सप्लोरेशन कंसोर्टियम इसके गठन का प्रस्ताव दिया। इसके साथ ही ब्रिक्स देशों के बीच में पारंपरिक औषधि के भंडार की स्थापना का भी प्रस्ताव दिया। 2024 का जो ब्रिक्स है उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? रूस के द्वारा। और कहाँ पे आयोजित किया जाएगा ये? रूस के कजान में।
ठीक है, रूस के कजान में इसका आयोजन किया जाएगा। तेईसवां शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन यानी एससीओ का जो शिखर सम्मेलन है तेईसवां, ये भारत की अध्यक्षता में 4 जुलाई 2023 को आयोजित हुआ था। ठीक है, तेईसवां शंघाई सहयोग शिखर सम्मेलन जो है भारत की अध्यक्षता में आयोजित हुआ। यह शिखर सम्मेलन वर्चुअल प्रारूप में आयोजित हुआ, जिसकी अध्यक्षता किसने की? भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने करी थी। तुर्कमेनिस्तान ने अतिथि देश के रूप में जो है इसमें भाग लिया था। इसके अलावा ऑब्जर्वर स्टेट जो थे ईरान, बेलारूस और मंगोलिया, इनके राष्ट्राध्यक्षों ने भी यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। इस शिखर सम्मेलन के दौरान ईरान जो है वो शंघाई सहयोग संगठन का नौवां सदस्य देश बन गया है। नौवां सदस्य देश कौन बना है? ईरान है। शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देश का दर्जा प्राप्त करने के लिए बेलारूस द्वारा जो है हस्ताक्षर किया गया। एक समझौता था, एक मेमोरेंडम था जो कि बेलारूस द्वारा जो है उसको हस्ताक्षरित कर दिया गया। बेलारूस द्वारा शंघाई सहयोग संगठन की सदस्यता प्राप्त करने की जो प्रक्रिया है वो वर्ष 2024 में प्रस्तावित शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन तक पूरी हो जाएगी और 2024 में इसका जो सम्मेलन होगा, एससीओ का जो शिखर सम्मेलन होगा वो कजाकिस्तान में आयोजित होगा। ठीक है, इसके बाद में अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन, बस क्लास खत्म होने को थोड़ी सी चीज़ें बची हैं। एक आपका अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन है और कुछ चक्रवातों के नाम है। इसके साथ ही आपका जो इंटरनेशनल वाला पोर्शन था यहाँ से समाप्त हो जाएगा। ठीक है, आज की क्लास थोड़ी सी बड़ी हो गई। क्रिस्टोफर मार्क लक्सन न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री बने। इसमें आपको ज़्यादा अंदर नहीं जाना है, ठीक है। अभी इसमें से प्रश्न पूछा भी गया था आरओ में, जो भी राष्ट्राध्यक्ष थे जी ट्वेंटी में कौन कौन से राष्ट्राध्यक्षों ने हिस्सा लिया। तो जनरली जो भी प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं या जो भी राष्ट्राध्यक्ष है देश का, उसके बारे में जो बेसिक जानकारी आपको होनी चाहिए। नाम याद करना है और ज़्यादा गहराई में नहीं जाना है, जीवन परिचय नहीं लिखना है उसका। तो क्रिस्टोफर मार्क लक्सन न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री हैं। न्यूजीलैंड की राजधानी का वेलिंगटन है, ये आप याद रखेंगे। ये न्यूजीलैंड के बयालीसवें पीएम चुने गए हैं और जो 2023 का आम चुनाव हुआ है उसमें पहले जो पार्टी सत्ता में थी लेबर पार्टी, वो अब हार गई है और गठबंधन की सरकार बनी है न्यूजीलैंड में। और ये पहला मौका है जब आ, कह सकते हैं कि यहाँ पे तीन पार्टियों के गठबंधन द्वारा सरकार का गठन किया गया है। पहला न्यूजीलैंड के इतिहास में पहला मौका है। तो वो कौन कौन सी पार्टी है? नेशनल पार्टी, एक है आपकी एसीटी न्यूजीलैंड पार्टी और तीसरी आपकी न्यूजीलैंड फर्स्ट पार्टी। इन तीनों ने गठबंधन की सरकार बनाई है, ठीक है। विंस्टन पीटर्स जो हैं, ये जो है तीन वर्षीय संसदीय कार्यकाल के प्रथम भाग के लिए न्यूजीलैंड के उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्य करेंगे और अगला जो द्वितीय कार्यकाल होगा उसके लिए उप प्रधानमंत्री कौन बनेगा? डेविड सीमोर जो है वो दूसरे कार्यकाल में न्यूजीलैंड के उप प्रधानमंत्री बनेंगे। डैनियल नोबोआ जो है ये इक्वाडोर के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति, ठीक है। और इक्वाडोर की राजधानी क्विटो है।
और वेरोनिका अबाद रोजस ये जो हैं इक्वाडोर की उपराष्ट्रपति के रूप में उन्होंने शपथ ली है। राष्ट्रपति कौन बने हैं? डेनियल नोबोआ। इक्वाडोर एक ऐसा देश है जो भूमध्य रेखा द्वारा दो भागों में विभाजित होता है, इसके बीच में होकर निकलती है भूमध्य रेखा, ठीक है। और इक्वाडोर का जो एक पर्वत है माउंट चिबोराजो, माउंट चिम्बोराजो, ये पृथ्वी के केंद्र से सबसे दूर स्थित बिंदु के रूप में इसको देखा जाता है, माउंट चिम्बोराजो। ये दोनों चीजें याद रखेंगे। डैनियल नोबोआ इक्वाडोर के सबसे युवा राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं अभी वर्तमान में, ठीक है। हालाँकि ये आयु के क्रम में देखा जाए तो आयु के क्रम में द्वितीय राष्ट्रपति हैं जो सबसे कम उम्र के हैं। इससे पहले सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति इक्वाडोर के बने थे 1830 में जुआन जोस फ्लोरेस, ठीक है, 29 वर्ष इनकी आयु थी। श्रेथा थाविसिन आरओ में पूछा गया था, थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री हैं, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है। और श्रेथा थाविसिन जो हैं ये फ्यू थाई पार्टी से संबंधित हैं, इनको थाईलैंड का प्रधानमंत्री चुना गया है। थाईलैंड के 30वें प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली है। पराग्वे, पराग्वे के नए राष्ट्रपति सेंटियागो पेना, सेंटियागो पेना जो है पराग्वे के नए राष्ट्रपति हैं। कैपिटल क्या है पराग्वे की? तो यह है असंसियन, ठीक है, असंसियन पराग्वे की राजधानी है। और जो पैराग्वे है ये एक लैंड लॉक कंट्री है जो कि दक्षिणी अमेरिका में पड़ता है। श्री जो पेना है, पेना सेंटियागो हैं, ये जो है National Republic Association Colorado party से संबंध रखते हैं। नेपाल राष्ट्रपति चुनाव की बात करते हैं, 13 मार्च 2023 को नेपाली कांग्रेस पार्टी के रामचंद्र पौडेल जो हैं वो नेपाल के राष्ट्रपति बने हैं। रामचंद्र पौडेल नेपाल के राष्ट्रपति हैं। इससे पहले कौन था? विद्या देवी भंडारी थी। राम सहाय प्रसाद यादव ये नेपाल के उपराष्ट्रपति बने हैं। किस पार्टी से संबंध है इसका? जेएसपी, जनता समाजवादी पार्टी। वियतनाम की बात करेंगे, वियतनाम राष्ट्रपति चुनाव, तो इसमें वो वैन थुओंग को वियतनाम का राष्ट्रपति चुना गया है। इससे पहले कौन था? गुमेन जुआन फुक, ठीक है। नाइजीरिया के राष्ट्रपति यहाँ पे देखेंगे, नाइजीरिया की राजधानी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, देख लेना हनोई, वैसे मैंने लिख रखा है यहाँ पे। नाइजीरिया में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव संपन्न हुआ है 25 फरवरी 2023 को, और चुनाव में बोला अहमद अदेकुनले टीनुबू जो है ये विजयी रहे हैं और टीनुबू को जो है राष्ट्रपति के पद पर शपथ लेने का अवसर मिला है, नाइजीरिया के राष्ट्रपति, ठीक है, टीनू, याद रखेंगे टीनुबू। इक्वेटोरियल गिनी के प्रधानमंत्री, इसकी राजधानी है इक्वेटोरियल गिनी की मलाबू, और मैनुएला रोकाबोटे ये जो है इक्वेटोरियल गिनी की प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं। बांग्लादेश का राष्ट्रपति चुनाव मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू जो है बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति बने हैं, 22वें राष्ट्रपति बने हैं। साइप्रस, साइप्रस की राजधानी है निकोसिया।
और इसमें निर्दलीय प्रत्याशी जिनका नाम है निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स, ये जो हैं साइप्रस के नए राष्ट्रपति बने हैं। चेक रिपब्लिक चेक रिपब्लिक की कैपिटल है प्राग, और यहाँ पे जो राष्ट्रपति बने हैं वो हैं पेट्र बोविल। पेट्र बोविल ये जो है नाटो सैन्य समिति के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय आपदाएँ, चक्रवात बिपरजॉय 6 जून 2023 को आया था। ये कहाँ पे आया था? दक्षिण पूर्वी अरब सागर में आया था बिपरजॉय, ठीक है। और अरब सागर में 2023 में पैदा होने वाला, उत्पन्न होने वाला पहला चक्रवाती तूफान था। इसने लैंडफॉल कहाँ पे किया? सौराष्ट्र और कच्छ में। सौराष्ट्र और कच्छ में इसने लैंडफॉल किया। और अरब सागर के ऊपर मानसून के दौरान अत्यधिक गंभीर चक्रवाती तूफान स्टडी की स्टडी जो है उसमें चक्रवातों का जो औसत जीवन काल होता है वो छः दिन और तीन घंटा होता है। लेकिन ये जो बिपरजॉय था इसका जीवन काल अत्यधिक गंभीर चक्रवाती तूफानों के औसत जीवन काल के दोगुनों से भी ज़्यादा था। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार बिपरजॉय जो है वर्ष 1970 के बाद से उत्तरी हिंद महासागर में उत्पन्न होने वाला सबसे लंबी अवधि का चक्रवाती तूफान था। इसका नाम किसके द्वारा सुझाया गया? बांग्लादेश के द्वारा सुझाया गया, ठीक है। बिपरजॉय का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो कैलेमिटी होता है, आपदा। माउंट मेरापी ज्वालामुखी जो कि इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर है, ये अभी चर्चा में है। इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर ये ज्वालामुखी जो है 11 मार्च 2023 को प्रस्फुटित हो गया, ठीक है। इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है जो प्रशांत महासागर के रिंग ऑफ फायर वाले क्षेत्र में अवस्थित है। इसकी ऊंचाई माउंट मेरापी की 2911 मीटर है। ये बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित है। इसके बाद में चक्रवात फ्रेडी आता है 21 फरवरी 2023 को। उष्णकटिबंधीय चक्रवात फ्रेडी ये पहली बार मेडागास्कर तट पर जो है इसने लैंडफॉल किया, ठीक है। इसका प्रभाव कहाँ कहाँ पर देखा गया? Mozambique, Zimbabwe, Malawi, Madagascar, Zambia और रीयूनियन द्वीप पर जो है इसका प्रभाव देखा गया। फ्रेडी चक्रवात जो है ये कहाँ पर विकसित हुआ था? ये ऑस्ट्रेलिया के तट पर विकसित हुआ था और यह अब तक के इतिहास में सबसे ज़्यादा दिनों तक यानी 34 दिन तक रहने वाला चक्रवात जो है वो बन गया। नासा के अनुसार इस चक्रवात ने इतिहास में किसी भी दक्षिणी गोलार्ध के तूफान की तुलना में सबसे अधिक संचित चक्रवात ऊर्जा यानी जो भी accumulated cyclone energy, high highest accumulated cyclone energy होने का रिकॉर्ड जो है इसके द्वारा बनाया गया फ्रेडी के द्वारा, ठीक है। इस चक्रवात को बहुत गंभीर उष्णकटिबंधीय चक्रवात के रूप में वर्गीकृत किया गया और 6 फरवरी 2023 को ऑस्ट्रेलियाई मौसम विज्ञान ब्यूरो के द्वारा इस चक्रवात को फ्रेडी का नाम दिया गया, ठीक है। तो ये इसी के साथ में आपका जो इंटरनेशनल current affairs वाला पोर्शन है यहाँ से बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है और अगली दो वीडियोस में हम आर्थिकी से जुड़े हुए जो current affairs हैं उनको कवर करेंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ क्लास आपको अच्छा लगा होगा। क्लास अच्छा लगा हो तो अपने जो भी सुझाव हैं, रिस्पॉन्स है, फीडबैक है, कमेंट है, वो ज़रूर यहाँ पे लिखना। और क्योंकि हम प्रत्यक्ष रूप से एक दूसरे के सामने बढ़कर क्लास नहीं कर रहे हैं और जो कि बहुत ज़रूरी होता है आमने सामने बैठ कर के जब हम चीज़ें पढ़ते हैं, क्योंकि शिक्षण की प्रक्रिया में टीचर और स्टूडेंट का जो इंटरेक्शन है आपस का, ठीक है, वो होना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि अभी फ़िलहाल <laughs> जिस स्थिति में मैं हूँ उसमें संभव नहीं है। तो इस जगह पर हम एक ही काम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से मैं आपके लिए कुछ बोल रहा हूँ, आप उधर से मेरे लिए कुछ लिखेंगे, चाहे अच्छा बुरा, इट डजेंट मैटर। तो कहीं ना कहीं ये कनेक्टिविटी सी बनी रहती है, एक जुड़ाव महसूस होता है, क्योंकि मैं यहाँ अकेले कमरे में बैठ करके ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अगर आप उधर से कुछ लिखते हैं, जो अपना रिस्पॉन्स है वो देते हैं, तो कुछ ऐसा कुछ हद तक मतलब जो गैप है बीच का उसको कम किया जा सकता है। ठीक है, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।